हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का फिर से Doubtnut learn and fun class tenth के चैनल पे। हम हैं आपके विवेक भैया और आज हम फिर से एक और बड़ा प्यारा, बड़ा ही जबरदस्त चैप्टर आप लोगों के सामने लेके आए हैं, जिसका नाम है pair of linear equation in two variables. इसका वन शॉट रिवीजन करवाएंगे, कोशिश करेंगे कि एक लेक्चर में पूरा का पूरा टॉपिक आपका फिनिश हो जाए और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि इस चैप्टर में आपसे पूछे जा सकते हैं। तो बेसिकली जो आपका linear equation one variable, linear equation in two variable जो चैप्टर है, ये चैप्टर बेसिकली अलजेब्रा का पार्ट है, जो आपकी थर्ड यूनिट है, जो कि आती है आपकी कितने मार्क्स की, आपको याद होगा कि ये अलजेब्रा अकेली 20 मार्क्स की आती है, जिसमें से लीनियर इक्वेशन की जो वेटेज होती है वो जाती है 6 से 7 मार्क्स की। समझ रहे हो, 6 से 7 मार्क्स की। अकेला चैप्टर फाइनल एग्जाम में जो आ रहा है वो 6 से 7 मार्क्स का आ रहा है, तो वेटेज समझ रहे हो कितनी ज्यादा जरूरी है। 6 से 7 मार्क्स एक ही बार में, ठीक है, एक ही बार में जेब के अंदर, बिल्कुल खत्म कहानी वाला हिसाब, ठीक है। तो one of the important and बड़ा ही प्यारा चैप्टर है। अब इस प्यारे से चैप्टर में क्या-क्या आता है जरा वो बता देते हैं, बट उससे पहले आप लोग फटाफट लाइक जरूर कर देना, ठीक है। इस प्यारे से चैप्टर में कुछ जो टॉपिक्स आते हैं वो होते क्या-क्या हैं भाई। देखो, सबसे पहला इंट्रोडक्शन वो तो हम समझाएंगे समझाएंगे, वो टॉपिक नहीं है, वो थोड़ा सा इससे हटके है। अच्छा, पहला टॉपिक होता है कि भाई ग्राफिकली कैसे रिप्रेजेंट करेंगे हम किसको, pairs of linear equation in two variables को। दूसरा भाई एल्जेब्रिक कंडीशंस, कौन सी कंडीशन होती है भाई, जो सॉल्यूशन निकलेगा वो क्या होगा, कंसिस्टेंट सॉल्यूशन होगा कि इनकंसिस्टेंट होगा। अच्छा, ये कंसिस्टेंट क्या होता है, इनकंसिस्टेंसी क्या होती है, यहां से निकलता क्या है। अच्छा, इस इनके ना फिर सब पार्ट्स भी होते हैं, अब वो क्या होते हैं वो आपको जब पढ़ाएंगे तब बताएंगे। अच्छा, सॉल्यूशन निकालने के दो तरीके होते हैं, एक होता है ग्राफिकल मेथड, एक होता है एल्जेब्रिक मेथड। जो ग्राफिकल मेथड होता है उसको तो ग्राफ बना के आप नॉर्मली सॉल्व कर देते हो। जो एल्जेब्रिक मेथड होता है वो होते हैं दो, जो कि सब्स्टिट्यूशन एंड एलिमिनेशन होता है। बेसिकली यहां क्रॉस मल्टीप्लीकेशन भी होता है, बट CBSE Board ने क्रॉस मल्टीप्लीकेशन को ऐसे लात मार के भगा दिया, मतलब डिलीट कर दिया है। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन डिलीट हो चुका है, तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन इसमें नहीं आता है, ठीक है। तो आपके सिलेबस में सिर्फ सब्स्टिट्यूशन एंड एलिमिनेशन है। और आखिरी में जाके वर्ड प्रॉब्लम्स या फिर सिंपल सिचुएशंस प्रॉब्लम्स जो कि पूछी जाती हैं आपसे, तीन मार्क्स के, तीन मार्क्स की वेटेज होती है इन क्वेश्चंस की, चांसेस होते हैं तीन मार्क्स में आ जाते हैं, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करें चैप्टर को। हाँ जी बताइए फटाफट क्या स्टार्ट करें, फटाफट इसी बात पे लाइक कर दो, अब चैप्टर स्टार्ट होने वाला है, लाइक करो फटाफट। चलिए आगे बढ़ते हैं।
सबसे पहले बात करते हैं जरा इंट्रोडक्शन की। अब इंट्रोडक्शन में हम किस चीज का इंट्रोडक्शन देने वाले हैं भाई? Linear pair in two variables हम बोल रहे हैं, pair of linear equation in two variables. तो जो इक्वेशंस होती हैं वो बेसिकली इस फॉर्म में होती है, a x plus b y plus c is equal to zero, जो आप नाइन्थ क्लास में पढ़ के आए हैं। ये आप नाइन्थ क्लास में पढ़ के आए हैं कि किसी भी इक्वेशन को इस फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जाता है जहां पे क्या है, टू वेरिएबल्स है। चैप्टर का नाम ही टू वेरिएबल्स है, ठीक है, pair of linear equation in two variables. तो यहां पे जो x होता है वो क्या होगा, वो वेरिएबल होगा। अब वेरिएबल का मतलब क्या होता है वो आपको पता है, ठीक है, x and y are the variables. Variable का मतलब होता है कि ऐसी क्वांटिटी जो क्वेश्चन टू क्वेश्चन क्या रहती है, वेरी करती रहती है, वर्ड वेरी करती रहती है। वेरी मतलब चेंज होती रहती है, उसे बोलते हैं वेरिएबल। और ये जो c दिख रहा है इसे बोला जाता है कांस्टेंट टर्म। इसे क्या बोला जाता है, कांस्टेंट, ठीक है। अब इनको हम दो फॉर्म से रिप्रेजेंट करते हैं तो इनको लिखा ऐसे जाता है, a one x plus b one y plus c one is equal to zero, जो कि बोलते हैं पहली इक्वेशन है। इसको बोल देते हैं भाई पहली इक्वेशन है, इसीलिए कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्या हो गया a one, coefficient of y क्या हो गया बी वन, और पहली इक्वेशन है तो इसीलिए कांस्टेंट टर्म पहली इक्वेशन का सी वन। सिमिलरली दूसरी वाली इक्वेशन को इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है। यूजुअली हर बुक में मैक्सिमम चांसेस होते हैं कि इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है, फर्स्ट एंड सेकंड, ठीक है। अच्छा, यहां पे एक इंपॉर्टेंट चीज याद करने, समझने वाली है, याद तो क्या ही करने वाली है। देखो सिंपल चीज ये याद रखना आप कि जितने वेरिएबल्स होंगे, अगर हमें सॉल्यूशन फाइंड करना है, अगर हमें क्या फाइंड करना है, सॉल्यूशन फाइंड करना है, तो सॉल्यूशन फाइंड करने के लिए हमें क्या चाहिए होता है, अगर दो वेरिएबल्स हैं तो दो इक्वेशन रिक्वायर्ड हैं। इफ टू वेरिएबल्स हैं, अगर दो वेरिएबल्स हैं तो हमें क्या चाहिए होंगी भाई, वैल्यूज निकालने के लिए, वेरिएबल की वैल्यू निकालने के लिए क्या चाहिए होंगी, दो इक्वेशन चाहिए होंगी। अगर एक वेरिएबल है इक्वेशन में तो एक ही इक्वेशन से बात बन जाएगी। सिमिलरली अगर तीन वेरिएबल है तो कितनी इक्वेशन चाहिए भाई, तीन इक्वेशन चाहिए अपनी वेरिएबल्स की वैल्यू निकालने के लिए। अब वेरिएबल्स क्या है यहाँ पे, फिलहाल यहाँ पे एक्स एंड वाई है, तो ये चीज याद रखने वाली बात है। ये क्या है, ये याद रखने वाली चीज है। तो इसको बहुत ही ध्यान से सुनना और देखना कि भाई है होता क्या है, कि भाई होता क्या है, करते कैसे हैं, ठीक है। ये पार्ट है आपका कौन सा, इंट्रोडक्शन पार्ट है, जहां पे होता क्या है, सिर्फ इंट्रोडक्शन दिया गया है आपको। अब थोड़ा सा चैप्टर के फेज को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं, नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक क्या है आपका, नेक्स्ट टॉपिक है ग्राफिकल मेथड। अब जैसे कि हमने बताया कि जब इक्वेशंस होती हैं तो दो तरीके से हम सॉल्यूशंस निकाल सकते हैं, टू मेथड्स होते हैं, दो मेथड्स होते हैं।
पहला मेथड क्या होता है? पहला होता है जो कि आप देख रहे हो ग्राफिकल, ग्राफ से, और दूसरा क्या होता है? एल्जेब्रिक, एल्जेब्रिक मेथड होता है। अब जो ग्राफिकल मेथड होता है, जैसा कि वर्ड बता रहा है कि हमें क्या बनाना होता है भाई, सिंपल सा ग्राफ बनाना है, ठीक है, इक्वेशन का ग्राफ बनाना है। अब इक्वेशन का ग्राफ भी मेरे ख्याल से आप लोगों को बनाना आता होगा। अच्छा, एक छोटा सा एग्जांपल नमूना दे देंगे आपको कि भाई कोई इक्वेशन गिवन है तो उसका हम ग्राफ कैसे बनाएंगे, ठीक है, एक, एक नमूना दे देंगे आपको, ठीक है, आप समझ जाओगे कैसे करना है, क्या करना है, ठीक है, करेक्ट है। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। अच्छा, दूसरा होता है एल्जेब्रिक मेथड। एल्जेब्रिक मेथड में फिलहाल हमारे सिलेबस में सिर्फ दो पार्ट हैं, एक है सब्स्टिट्यूशन और एक है एलिमिनेशन, एस एंड ई, ठीक है, substitution method and elimination method. फिलहाल अभी हम ग्राफिकल मेथड की बात करेंगे। ग्राफिकल मेथड से पहले, है ना, ग्राफिकल मेथड बताने से पहले हमें यह जानना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है कि क्या सॉल्यूशन होगा, है ना। ग्राफिकल मेथड बताने से पहले जानना ये बहुत ज्यादा जरूरी है। मैंने बोला कि मैंने ग्राफ बना दिया, सारा ग्राफ ग्रुप बनाया और हमें पता लगा भाई देखो तीन, भाई तीन केसेस हो सकते हैं। अच्छा, पहले तो हम बोलते हैं दो केसेस हो सकते हैं, या तो लाइन कट करेगी या लाइन नहीं कट करेगी, है ना। दो केसेस हो सकते हैं, या तो लाइन कट करेगी या तो लाइन नहीं कट करेगी। अब हमें कैसे पता लगेगा कि लाइन कट करेगी, सॉल्यूशन होगा ही होगा? तो उसकी हमारे पास कंडीशंस होती हैं, उसकी हमारे पास क्या होती हैं, उसके हमारे पास कुछ वर्ड्स होते हैं। हम क्या बोलते हैं, देखो स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा कि तीन, बेसिकली तीन कंडीशन होती है। तीन कंडीशन भी नहीं, पहले तो दो कंडीशन होती है, एक होती है कंसिस्टेंट और एक होती है इनकंसिस्टेंट। कंसिस्टेंस का मतलब होता है कि आपका सॉल्यूशन एग्जिस्ट कर रहा है। सॉल्यूशन क्या कर रहा है, एग्जिस्ट कर रहा है, मतलब होगा, चाहे वो मैनी सॉल्यूशन हो चाहे वो यूनिक सॉल्यूशन हो, ठीक है। अब ये यूनिक सॉल्यूशन क्या है, ये मैनी सॉल्यूशन क्या है, ठीक है, वो भी बताएंगे, ये दिख रहा है आपको, पूरा एक्सप्लेन करेंगे। अच्छा, उसके बाद इनकंसिस्टेंट होता है। इनकंसिस्टेंट का मतलब क्या होता है? इनकंसिस्टेंट का मतलब होता है कि भाई कोई सॉल्यूशन निकलने नहीं वाला, कोई सॉल्यूशन नहीं निकलने वाला। तो यही चीज हमारी जो अभी स्क्रीन पर दिख रही है वो यही बता रही है आपको कि क्या होता है। सिंपल भाषा में तीन तरीके से हम सॉल्यूशन को बता सकते हैं। या तो वो होगा यूनिक सॉल्यूशन। यूनिक सॉल्यूशन मतलब सिर्फ एक बार कट करेंगे, दो लाइन आपस में सिर्फ एक बार कट करेंगे। उसके बाद नो सॉल्यूशन। नो सॉल्यूशन मतलब भाई सॉल्यूशन होगा ही नहीं, कट ही नहीं करेगी। अब कैसी लाइंस कट नहीं करती भाई, जो दो पैरेलल्स होती हैं, जो क्या होंगी, पैरेलल्स होंगी, तो नो सॉल्यूशन। अच्छा, तीसरा होता है आपका इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन। क्या होता है? Infinite many solution. तो ये देखो ध्यान से, यहां से डेफिनेट एक मार्क्स का क्वेश्चन बनता है आपका, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन। यहां से चांसेस होते हैं कि एक मार्क्स का कंफर्म क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा। तो होता क्या है, देखो ऐसा है, अगर सिंपल भाषा, हमने सिंपल भाषा में समझा दिया, अब बुकिश लैंग्वेज में समझाते हैं कि जब लाइन सिर्फ और सिर्फ एक ही पॉइंट पे कट करती है उसे बोला जाता है यूनिक सॉल्यूशन।
यूनिक सॉल्यूशन, और लाइन होती है इंटरसेक्टिंग लाइन। अब ये कैसे पता लगेगा इक्वेशन देख के, वो भी समझाएँगे, पहले इतना तो समझो, ठीक है। इसको क्या बोला जाएगा? कंसिस्टेंट पेयर ऑफ इक्वेशन। क्या बोला जाएगा? कंसिस्टेंट पेयर ऑफ इक्वेशन। अच्छा, उसके बाद अगला क्या होता है, जब लाइन क्या कट करे, पैरेलल, मतलब कट ही ना करे, मतलब सॉल्यूशन एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा। जैसे हमने बोला भाई दो लाइन का सॉल्यूशन ही नहीं होगा, मतलब वो कट ही नहीं कर रही एक दूसरे को। तो सिर्फ एक ही केस ऐसा होता है जब लाइन कट नहीं करती, वो क्या होता है, वो पैरेलल का केस होता है। तो वो क्या है, नो सॉल्यूशन। कब होगा? जब लाइन आपकी पैरेलल होगी। Similarly many solution, many solution का फंडा मतलब, मैनी सॉल्यूशन का फंडा ये होगा कि एक के ऊपर एक लाइन है, समझ आ रही है, ये लाइन है, इसी के ऊपर एक और लाइन है। अब ये कैसी कंडीशन होगी वो भी समझाते हैं, डिटेल में समझाते हैं। जैसा कि हमने बोला कि एक इक्वेशन हम बोल रहे हैं a one x plus b one y plus c one is equal to zero. दूसरी इक्वेशन को हम बोल रहे हैं a two x plus b two y plus c two is equal to zero. ये दो हमने इक्वेशन बोली, ठीक है, इन दो इक्वेशन बोली। अब कैसे पता लगेगा सिर्फ देख के? भाई हम देखो ग्राफिकल मेथड बता रहे थे, ग्राफिकल मेथड से मैंने ग्राफ सारा बना लिया, सब कुछ बना लिया, और फिर मेरे को आखिरी में जाके पता लग रहा है कि यार ये ना, ये पैरेलल लाइन है, है ना। तो इतनी सारी मेहनत कर दी, आखिरी में पता लग रहा है कि भाई यार ये पैरेलल लाइन है, तो इतनी सारी मेहनत करने का फायदा क्या, पहले पता लग जाता तो टाइम बच जाता, काम बच जाता। नहीं, तो यही चीज को डिफाइन करने के लिए हमारे पास कुछ कंडीशंस होती हैं, जो कि क्या होती हैं। पहली कंडीशन होती है कि भाई a one by a two not equals to b one by b two. क्या होता है, a one by a two not equals to b one by b two. ये जो कंडीशन होती है ये होती है वन सॉल्यूशन की, एक सॉल्यूशन होगा, या फिर इसको बोल सकते हो यूनिक सॉल्यूशन। बात वही है, वन सॉल्यूशन यूनिक सॉल्यूशन एक ही चीज है, ठीक है, वन सॉल्यूशन। और यहां लाइन जो बनेगी वो क्या बनेगी, इंटरसेक्टिंग लाइन। क्या बनेगी लाइन, इंटरसेक्टिंग लाइन, मतलब लाइन एक दूसरे पे कट करेगी बट एक ही पॉइंट पे कट करेगी। अच्छा, पहली कंडीशन आ गई समझ। अच्छा, दूसरी क्या होगी भाई, दूसरी ए वन क्या है भाई, पहली जो इक्वेशन है उस इक्वेशन का कोफिशिएंट ऑफ एक्स, ए टू क्या है सेकंड इक्वेशन का एक्स का कोफिशिएंट, बी वन क्या है वाई का, फर्स्ट इक्वेशन का वाई का कोफिशिएंट, बी टू क्या है वाई का कोफिशिएंट सेकंड वाली का, ठीक है। सिमिलरली सेकंड कंडीशन क्या होती है, a one by a two equals to b one by b two, b one by b two, b one by b two is equals to c one by c two. ये जो कंडीशन होती है ये क्या है, ये मैनी सॉल्यूशन की कंडीशन है। ये किसकी कंडीशन है, मैनी सॉल्यूशन की कंडीशन है, मतलब बहुत सारे सॉल्यूशन होंगे। और इसमें क्या होता है, कोइंसिडेंट लाइन।
कोइंसिडेंट लाइन, इसको अभी बताते हैं क्या है, ठीक है। कोइंसिडेंट लाइन मतलब सेम लाइन होगी, ओवरलैप करेगी। हाँ, कोइंसिडेंट से बढ़िया ओवरलैपिंग, ओवरलैपिंग करेगी। क्या होगा? ओवरलैपिंग। कोइंसिडेंट लाइन बोलो या ओवरलैप्ड कर जाएगी। ओवरलैप मतलब एक के ऊपर एक और लाइन, एक के ऊपर एक और लाइन। अच्छा, ये तो दो कंडीशन होगी, कंडीशन हमने तीन बताई है। दूसरी कंडीशन के बाद आएगा आपका नो सॉल्यूशन का कंडीशन, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। वो होता है A one by A two, A one by A two is equals to B one by B two, but it is not equals to C one by C two. ठीक है, मतलब क्या होगा, A one by A two equal होगा B one by B two के, बट नॉट इक्वल होगा C one by C two के। और ये कंडीशन होती है नो सॉल्यूशन, सॉल्यूशन होगा ही नहीं। और सॉल्यूशन नहीं होगा तो क्या होगा, पैरेलल लाइंस होती है। क्या होती है? पैरेलल लाइंस होती है। ये है आपका कंडीशन कि आप लाइन को देख के by using the ratios of the coefficients of the variable and constants we can say that our line is, हमारी लाइन जो होगी वो एक सॉल्यूशन होगी कि मैनी सॉल्यूशन होगी कि नो सॉल्यूशन होगी, इंटरसेक्टिंग लाइन होगी, ओवरलैपिंग या कोइंसिडेंट लाइन होगी या फिर पैरेलल लाइन होगी। आई बात समझ? ये है आपका कॉन्सेप्ट किस चीज का, नंबर ऑफ सॉल्यूशंस का, या इसको आप इस तरीके से भी समझ सकते हैं। ये अच्छा तरीका है, ये आपका सही तरीका है, सही मेथड है। ठीक है, यहां पे आपको मच बेटर एक्सप्लेनेशन मिलेगी एग्जाम्पल के साथ। अच्छा, एग्जाम्पल देखना है, एग्जाम्पल भी देख लो, सिंपल सा भाई, A one by A two not equal to B one by B two, तो क्या होगा, इंटरसेक्टिंग लाइन। इंटरसेक्टिंग लाइन का मतलब है कि यूनिक सॉल्यूशन होगा, सिर्फ और सिर्फ एक ही सॉल्यूशन होगा। अच्छा, पेन नहीं दिख रहा है, ठीक है, अब दिखेगा। क्या है, सिर्फ यूनिक सॉल्यूशन, मतलब एक ही सॉल्यूशन होगा। Similarly A one by A two equals to B one by B two equals to C one by C two, इसको क्या बोला जाएगा, कोइंसिडेंट लाइन या फिर ओवरलैप करेगा। क्या हो रहा है, या तो ओवरलैपिंग हो रही है। ओवरलैपिंग मतलब एक के ऊपर एक को चढ़ना, ठीक है। उसमें क्या होगा, इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन, बहुत ज्यादा सॉल्यूशन होंगे, ठीक है। अच्छा, आखिरी में पैरेलल लाइन की कंडीशन होती है, मतलब नो सॉल्यूशन। उसका फंडा होता है A one by A two equals to B one by B two not equals to C one by C two. ठीक है, ये फटाफट देखिए, थोड़ा सा काम की चीज है ये आपकी, ठीक है। एग्जाम्पल के साथ आप लोगों को समझा के दिखा रखा है कि कैसे होगा। A one by A two, B one by B two, C one by C two, सारी चीजें निकाल के दिखा रखी है, पेयर ऑफ लाइंस भी दिखा रखी है बगल में, ठीक है। आया? अच्छा, इससे रिलेटेड अब एक क्वेश्चन कर लेते हैं, ठीक है, ग्राफ से रिलेटेड। इसको तो ऑब्जेक्टिव टाइप में आता है तो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन इसका करवाएंगे। भूलना मत इसको, कहीं पता लगे भूल जाओ कि हमें तो थोड़ी देर पहले बताया था, पंद्रह मिनट पहले बताया था, इतने तो क्वेश्चन कर लिया, ग्राफ का क्वेश्चन हो गया, हम तो भूल गए पीछे का। ऐसा नहीं करना, ठीक है, ये चीज याद रखने वाली है, ठीक है। देख लो, जिसको ध्यान से देखना है देख लो। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर, ठीक है। अच्छा चलो, आप बोलते हो तो ठीक है, क्वेश्चन ही करवा देते हैं इससे रिलेटेड। क्वेश्चन क्या है? कंपैरिजन किस चीज का? रेशियोज का। कौन से रेशियोज का? ये रेशियोज है। Find out whether the lines, lines क्या हैं भाई, इंटरसेक्टिंग होंगी, पैरेलल होंगी, को कोइंसिडेंस होंगी। मतलब सीधी बात, यूनिक सॉल्यूशन होगा, नो सॉल्यूशन होगा कि मैनी सॉल्यूशन होगा, ये आपको बताना है। ये तीनों पार्ट्स हैं, देखते हैं कितने बच्चे इसको कर पाते हैं। टाइम दिया जाएगा लिमिटेड लिमिटेड, ठीक है, थर्टी थर्टी सेकंड्स का टाइम दिया जाएगा। ये पहला पार्ट आपका, तीनों पार्ट अभी करवाने की कोशिश करेंगे हम, ठीक है, थर्टी थर्टी सेकंड्स के अंदर अंदर, ठीक है। देखेंगे कितने बच्चे हम, कितने बच्चे करेक्ट कर पाते हैं। अच्छा, thirty second, thirty seconds are more than enough. Time start होता है, पहले का टाइम आपके सामने स्टार्ट हो गया। देखते हैं कितने बच्चे पढ़ा पाते हैं, कितने बच्चे निकाल पाते हैं इसका सॉल्यूशन, कि भाई वन सॉल्यूशन है कि टू सॉल्यूशन है कि मैनी सॉल्यूशन है। अंदर अंदर अंदर, ठीक है, कहां गया, ये रहा, ठीक है। दस सेकेंड, टेन सेकेंड्स बचे हैं बच्चों। हम्म, five four three two one and zero. Time's up, time's up, finish. अच्छा, सबसे पहली चीज क्या है भाई, सबसे पहले पहली इक्वेशन दूसरी इक्वेशन दोनों गिवन है। अगर इनको कंपेयर किया जाए तो a1 की वैल्यू कितनी है फाइव, b1 की वैल्यू कितनी है माइनस का फोर, और c1 की वैल्यू कितनी है एट, पॉजिटिव का। सिमिलरली a2, a2 की वैल्यू है सेवन, b2 की वैल्यू है सिक्स एंड c2 की वैल्यू क्या है, वो है माइनस का नाइन, वो क्या है माइनस का नाइन। तो अगर हम a1 बाय ए टू की वैल्यू निकालें तो वो क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी फाइव बाय सेवन, ठीक है। b1 बाय बी टू की अगर वैल्यू निकालें तो वो क्या हो जाएगा, minus four by six, minus four by six. Y Y का कोफिशिएंट कंपेयर करना है ना, तो माइनस फोर बाय सिक्स को अपन लोग बोल सकते हैं माइनस टू बाय थ्री। क्या बोल सकते हैं भाई, टू से कैंसिल आउट हो रहे हैं दोनों, तो माइनस टू बाय थ्री। बाकी C one by C two तो निकालने की जरूरत ही नहीं है, C one by C two की तो जरूरत नहीं पड़ी, क्योंकि हमें यहीं से पता लग गया है कि A one by A two is not equal to B one by B two, है ना भाई। A one by A two five by seven है, B one by B two minus two by three है। भाई ये यही क्लियर हो गया कि भाई ये इक्वल नहीं है। बाकी C one by C two की जरूरत नहीं है फाइंड करने की। तो यहां से ये कंडीशन किसकी होती थी, ये कंडीशन होती थी वन सॉल्यूशन की। किसकी कंडीशन होती थी, वन सॉल्यूशन की।
वन सॉल्यूशन या फिर यूनिक सॉल्यूशन जिसे हम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? यूनिक सॉल्यूशन, या फिर बोल सकते हो कि जो पहला पार्ट है वो इंटरसेक्टिंग लाइन का है। पहला पार्ट क्या है? इंटरसेक्टिंग लाइन, इंटरसेक्टिंग लाइन, ठीक है, एक यूनिक सॉल्यूशन है इसका। क्लियर है फंडा? अब सेकंड पार्ट की बात करते हैं, यह भी बड़ा इजी है और मेरे ख्याल से सभी को दिख भी गया होगा, इसमें टाइम देने की भी जरूरत नहीं है। नहीं बात सही, इसमें टाइम देने की भी जरूरत नहीं है क्योंकि यार ये इतना प्यारा इजी क्वेश्चन है कि क्या ही बताएं। देखो ए वन की वैल्यू क्या है भाई, नाइन है। ए टू की वैल्यू कितनी है, एटीन है, ठीक है। बी वन की वैल्यू कितनी है, बी वन है थ्री, और बी टू कितना है, बी टू है सिक्स। सिमिलरली सी वन है ट्वेल्व और जो सी टू है वो है ट्वेंटी फोर के बराबर। A one by A two करते हैं तो वो कितना आ रहा है भाई, वन बाई टू दिख रहा है सामने। B one by B two कर रहे हैं तो वो कितना आ रहा है, वो भी one by two. C one by C two करेंगे तो वो भी कितना आएगा भैया, वो भी तो वन बाई टू आ रहा है, वो भी कितना आ रहा है, वो भी वन बाई टू। मतलब ये तो simple, A one by A two equals to B one by B two equals to C one by C two का फंडा है। ये कौन सा केस होता था? ये केस होता था आपका किसका, सेम लाइन का या फिर ओवरलैपिंग लाइन का या फिर कोइंसिडेंट लाइन का। ये किसका केस होता था? ये होता था मैनी सॉल्यूशंस, मैनी सॉल्यूशन। और मैनी सॉल्यूशन किसमें होती है भाई? ओवरलैप्ड लाइन या फिर कोइंसिडेंट लाइन। तो यहां पे सेकंड पार्ट का आंसर क्या हो जाएगा? कोइंसिडेंट लाइन, कोइंसिडेंट लाइन, ठीक है। अब आखिरी बचा, आखिरी मेरे ख्याल से सभी को वैसे भी पता लग गया होगा कि क्या है आंसर। तो ये है आपका होमवर्क, पहला होमवर्क आज की डेट का। और अगर आप थोड़ा सा ध्यान दो तो ऑब्वियस सी बात है ये क्या होगा, नो सॉल्यूशन होगा, क्योंकि यही पता लग गया six by two one, three by one minus three by minus का वन, ये भी three by three by one आ रहा है, three by one, three by one, but ये टेन बाई नाइन आ गया। तो ये क्या है, नो सॉल्यूशन का फंडा है। अच्छा यही क्लियर कर दिया है, ठीक है, यही क्लियर कर दिया, ज्यादा आगे जाने की भी जरूरत नहीं, यही फंडा क्लियर कर दिया। तो ये एक ऐसे क्वेश्चंस होते हैं, आप पहचान सकते हो कि जो लाइन होगी, लाइन होगी वो क्या होगी, वो मैनी सॉल्यूशन का केस होगा, नो सॉल्यूशन का केस होगा, या फिर इंटरसेक्टिंग लाइन का केस होगा। अब सॉल्यूशन किस चीज के निकालने होते हैं, यूनिक सॉल्यूशन के सॉल्यूशन निकालने होते हैं। बाकी मैनी सॉल्यूशन के क्या ही सॉल्यूशन निकालोगे, उसमें तो बहुत सारे सॉल्यूशन होंगे, उसके तो बहुत सारे सॉल्यूशंस होंगे। तो सिर्फ और सिर्फ यूनिक सॉल्यूशंस का ही आपका ग्राफ बनता है, यूनिक सॉल्यूशन का ही आपका एल्जेब्रिक सॉल्यूशंस होते हैं, जहां पे दो पार्ट्स में सब्स्टिट्यूशन और एलिमिनेशन मेथड किया जाता है, ठीक है। तो फिर से आ गया है, ग्राफ मेथड ही चल रहा था अब तक, ग्राफ मेथड में ही ये सब टॉपिक है कि भाई नंबर ऑफ सॉल्यूशंस का देख के लाइन को कैसे पता लगेगा, वो अब तक हमने करवा दिया। ठीक है, अब हमें लगता है कि सभी बच्चों को आता होगा कि भाई थ्री एक्स प्लस में two y is equal to six की हम लाइन बना सकें, है ना। जब हम बोल रहे हैं ग्राफिकल सॉल्यूशन, ग्राफिकल सॉल्यूशन, तो ग्राफिकल सॉल्यूशन करने से पहले, क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले जरा ये ऑब्जर्व किया जाए कि कितने बच्चे हैं जो इस पर्टिकुलर लाइन का ग्राफ बना सकते हैं। देखो ऐसा होता है, अगर किसी भी लाइन का आपको ग्राफ बनाना ना, तो सबसे अच्छा, प्यारा और मस्त मेथड, बढ़िया मेथड क्या होगा? देखो सिंपल मेथड ये होगा कि भाई एक बार आपने ये टेबल बना लो फटाफट, जल्दी जल्दी ये टेबल बना लो, ठीक है। अच्छा थोड़ी सी बड़ी बनानी पड़ेगी हमें, है ना। एक बार x पुट करना पड़ेगा, एक बार y की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, ठीक है। ग्राफ निकालने के लिए x और ये है y, ठीक है। फिर इक्वेशन हमें क्या निकालने होंगे भाई, पॉइंट्स निकालने होंगे। तो यहां इस इक्वेशन की अगर हम बात करें, ग्राफ निकालने की बात करें, तो अगर x की वैल्यू होगी जीरो तो y कितना हो जाएगा, थ्री। तो एक पॉइंट क्या आ गया, एक पॉइंट आ गया जीरो कॉमा थ्री। अच्छा दूसरा पॉइंट कैसे निकालेंगे भाई, y की वैल्यू जीरो पुट कर दो तो x कितना आ जाएगा, x आ जाएगा टू, x कितना आ जाएगा टू। तो मतलब दो पॉइंट्स आ गए हैं हमारे पास। दो, पहला पॉइंट क्या है, पहला पॉइंट है जीरो कॉमा थ्री और फिर उसके बाद, उसके बाद है टू कॉमा जीरो। अब ग्राफ में इन दोनों पॉइंट्स को प्लॉट करके स्ट्रेच कर दो। क्या कर दो, स्ट्रेच कर दो। कैसे, अभी समझा देते हैं। देखो छोटा सा रफली बना के दिखाएंगे, ठीक है। ये हमने ग्राफ बनाया ऐसे करके, ठीक है। लाइन बनानी मेरे ख्याल से सभी बच्चों को आती होगी, जस्ट एक नमूना दे रहे हैं। One two three four, one two three four, ये है वन, ये है टू, ये है थ्री और ये है फोर, ये है जीरो, वन टू थ्री एंड ये है फोर, ठीक है। यही चीज है। क्या करना है भाई, पॉइंट्स प्लॉट करने हैं। पहला पॉइंट क्या है, जीरो कॉमा थ्री, किस पे है, वाई एक्सिस पे, तो ये रहा। और दूसरा है टू कॉमा जीरो, तो ये रहा। तो ये आपकी बन गई लाइन, ऐसे थोड़ा सा टेढ़ी बन गई है, मतलब समझ जाओगे आप ऐसे। ये क्या है, ये है लाइन जो कि किसको रिप्रेजेंट कर रही है, ये रिप्रेजेंट कर रही है आपकी थ्री एक्स प्लस में two y is equal to six को रिप्रेजेंट कर रही है। इस तरीके से हम ग्राफ बनाते थे, इस तरीके से हम ग्राफ पेपर पे लाइन को रिप्रेजेंट करते थे। एक छोटा सा नमूना देख लो ध्यान से, क्या सिंपल सा तरीका होता था। वैसे आप लोगों ने नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा कि भाई तीन पॉइंट्स फाइंड करो, चार पॉइंट फाइंड करो, बट ठीक है दो से भी बन सकता है। स्केल से आप इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ के फिर इसको एक्सटेंड कर दो, इसको इधर की तरफ एक्सटेंड कर दो, ठीक है, अब क्वेश्चन वैसे पूछने वाले थे हम, इस पे एक क्वेश्चन डालने वाले हैं, क्वेश्चन आप लोगों से पुट अप करने वाले हैं कि ग्राफिकली कैसे सॉल्व करोगे। क्वेश्चन एक्चुअल में क्या है, क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दिखेगा। अब ये रहा एक्चुअल में क्वेश्चन, ग्राफिकल मेथड से रिप्रेजेंट करने के लिए। क्वेश्चन है draw the graph of the equation, equation है x माइनस वाई प्लस का one is equal to zero and three x plus two y minus का ट्वेल्व इज इक्वल टू जीरो। इनको ग्राफिकली रिप्रेजेंट करना है, मतलब पहले इसके सॉल्यूशंस निकालो अलग से, इसके सॉल्यूशन निकालो अलग से, ठीक है, एक काम। अच्छा, दूसरा काम क्या बोला है, determine the coordinates of the vertices of a triangle formed by these line and the x axis. अच्छा, मतलब जो ट्रायंगल फॉर्म्ड होगा इन दोनों लाइनों से एंड एक्स एक्सिस से, उसके हमें क्या करना है, उसको शेड करना है। अच्छा, उनके कोऑर्डिनेट्स निकालने, उनके क्या करना है, कोऑर्डिनेट्स निकालने। तो चलो पहले तो ग्राफ बनाया जाए। अच्छा, ग्राफ से पहले क्या बनाया जाए, ग्राफ से पहले तो हमें सॉल्यूशन निकालने पड़ेंगे ना, सॉल्यूशन निकालने पड़ेंगे। तो पहली जो लाइन है वो है x माइनस का y प्लस का वन इज इक्वल टू जीरो, यही है पहली लाइन, ठीक है, पहली इक्वेशन यही है। अच्छा, तो जैसा कि अभी अभी हमने बताया, थोड़ी देर पहले अभी अभी डिस्कशन करी है, ठीक है, ज्यादा मेहनत नहीं करते हुए आप लोग अगर चाहो तो यस इसको इलेबोरेटेड फॉर्म में कर सकते हो, इसको आप इलेबोरेटेड फॉर्म में कर सकते हो। अगर हम यहां इलेबोरेटेड फॉर्म करने लगे तो फिर बच्चों टाइम चला जाएगा, ठीक है। ये है x, ये है हमारा y, ठीक है। दो पॉइंट्स निकालते हैं, बाकी दो पॉइंट्स में बात तो बन जाएगी, ठीक है। x की वैल्यू अगर जीरो हुई, x की वैल्यू अगर जीरो हुई तो y क्या हो जाएगा, पॉजिटिव का वन, ठीक है। अब अगर y जीरो हो गया तो x क्या होगा, नेगेटिव का वन। तो दो पॉइंट्स आए, कौन कौन से, यहां से दो पॉइंट्स आए, एक तो होगा जीरो कॉमा वन जो कि y एक्सिस पे है, और एक पॉइंट आया माइनस वन कॉमा जीरो जो कि किस पे है, x एक्सिस पे है। ये पहली लाइन है, पहली लाइन के सॉल्यूशंस, ठीक है, पहली लाइन के सॉल्यूशंस। सॉल्यूशन आप लोगों ने अच्छे से निकाल रखे हैं, नाइन्थ क्लास में अच्छे से सीख रखा है, इसको आप इलेबोरेटेड फॉर्म में कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, अब बात करते हैं उस वाली लाइन की। ये जो दे रखी है वो क्या है, ये है थ्री एक्स प्लस में टू वाई माइनस का ट्वेल्व इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। यहां पे भी हम क्या बनाएंगे भाई, टेबल बनाएंगे, टेबल बनाएंगे तो ये हमने टेबल बना दी, ठीक है। ये है x, ये है y, ये x, ये है y, ये ब्रेक किया और यहां पे अच्छा पहले हमने क्या बोला, पहले बोला भाई एक बार x को जीरो पुट कर लेते हैं। अगर x को जीरो पुट किया तो y की वैल्यू कितनी होगी भाई, माइनस ट्वेल्व उधर जाएगा तो क्या बन जाएगा, two y is equal to twelve, तो y की वैल्यू कितनी बन गई, सिक्स। और अगर y जीरो हुआ तो, y अगर जीरो हुआ तो ट्वेल्व उधर जाएगा तो क्या बन जाएगा, three x is equal to twelve, तो ये कितना बन गया, फोर। तो यहां से फिर दो पॉइंट आए आपके, दो पॉइंट कौन कौन से हैं, zero comma six and एक पॉइंट है फोर कॉमा जीरो। तो मतलब दो लाइन थी, दोनों के हमें पॉइंट्स पता लग गए हैं। स्क्रीन पर देख पा रहे हो, दोनों के हमें पॉइंट्स पता लग गए हैं। बच्चों ये हमने क्या किया, थोड़ा सा डायरेक्ट करने की कोशिश की, थोड़ा सा डायरेक्ट किया है क्योंकि हमें लगता है कि यस आप लोग सॉल्यूशंस निकाल पाओगे आसानी से। सिंपल सा हमने ना सीधी सीधी वैल्यू, हमने क्या पुट कर दिया भाई, एक्स की वैल्यू जीरो पुट कर दी, सीधा वाई निकाल दिया। ठीक है, ये दोनों एक साथ हैं, ये दोनों एक साथ हैं, ये दोनों एक साथ हैं और ये दोनों एक साथ हैं। पहले इसकी वैल्यू पुट करी, फिर ये निकाला, इसकी वैल्यू पुट करी, ये निकाला। थोड़ा सा इजी बन जाता है ऐसे करने में, थोड़ा सा इजी बन जाता है। अब फटाफट ग्राफ प्लॉट करेंगे। ये हम आपके सामने ग्राफ की शीट थोड़ी सी कोशिश करी है ग्राफ की शीट बनाने की, ठीक है। तो हमें कंपास भी चाहिए होगा, तो आओ भाई कंपास महाराज, कंपास नहीं रूलर महाराज, रूलर महाराज ये रहे हमारे रूलर जी, ठीक है। ऐसा ही है, प्रॉपर तरीके से बना के दिखाएंगे, जब पढ़ा ही रहे हैं तो प्रॉपरली दिखाएंगे, नहीं बात सही, ठीक है। तो ये रहा, ठीक है। चलिए कहां है, ये है हमारा, आ, कौन सा पेन लेना पड़ेगा, हम ले लेते हैं चलो ब्लू पेन, ठीक है। दिखाई दे रहा है सबको भाई, इतना क्लियर है कि बड़े अच्छे से दिखाई देगा। दिखाई दे रहा है आज जी, बिल्कुल साफ साफ दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब इसको क्या करना पड़ेगा भाई, वर्टिकली उठाना पड़ेगा, तो इसको 90 डिग्री पे टिल्ट करना पड़ेगा हमें। ये हो गया 90 डिग्री, ये हो गया 90 डिग्री, ठीक है। यहां लगाते हैं कट, इधर की तरफ लगा दें, इधर की तरफ लगा दिया और ये हमने इसका ग्राफ बना दिया इस तरीके से, ठीक है। ये आपका ग्राफ है, ठीक है। अब यहां पे इसको हम नोटेशन दे देते हैं फटाफट, ठीक है। फर्स्ट सेकंड थर्ड सभी आप लोगों को पता होंगे कौन सा कौन सा फर्स्ट क्वाड्रेंट है, कौन सा सेकंड है, कौन सा थर्ड है, कौन सा फोर्थ है, ठीक है। यहां पे हम ये है वन, ये है टू, ये है three, four, five and this one is six, positive का। ये है वन, ये है two, three, four, five, six. Similarly minus of one, minus of two, negative of three, negative of four, minus का वन, माइनस का टू, माइनस का थ्री। अब फटाफट पॉइंट प्लॉट कर लेते हैं, फिर लाइन फटाफट प्लॉट कर लेते हैं। पहला पॉइंट है zero comma one, zero comma one कहां प्लॉट होगा, वो ये रहा, जीरो कॉमा वन ये रहा। अच्छा दूसरा क्या है, minus one comma zero, minus one comma zero कहां है, वो ये रहा। दोनों को जोड़ देंगे भाई, दोनों को जोड़ देंगे, अभी जोड़ते हैं थोड़ी देर में, बट दूसरा वाला भी प्लॉट कर लेते हैं फटाफट से। दूसरा वाला प्लॉट करेंगे तो पहला है zero comma six, zero comma six, zero comma six मतलब जीरो कॉमा सिक्स आपका ये रहा, ठीक है। अच्छा उसके बाद नेक्स्ट है four comma zero, four comma zero आपका ये रहा, फोर कॉमा जीरो आपका ये रहा। तो फटाफट एक बार फिर से हम रूलर की जरूरत पड़ गई है, तो रूलर भाई साहब आइए और यहां पे ज्वाइन करवाइए इनको, हम्म, यहां से ये पॉइंट है और ये आपका पॉइंट है, ठीक है। ऐसे करके ये आपको इधर मीट कराना है, ऐसे थोड़ा सा इधर फिर से, तो ऐसा है डिजिटल बोर्ड, डिजिटल आपका स्केल है तो थोड़ा सा, थोड़ा सा भूल, थोड़ा सा चूक तो रहती है, नहीं बात सही है ना, ठीक है। अब लगभग लगभग सही आ रहा है, करेक्ट है, ये है, ऐसे करके, हाँ ठीक है, थोड़ा सा इधर आओ, yes this one is perfect. ये बना दी हमने पहली लाइन, ठीक है, ये बन गई आपकी पहली लाइन जो कि किसको रिप्रेजेंट कर रही है भाई, रेड से करी है तो किसको रिप्रेजेंट करेगी, ये रिप्रेजेंट करेगी आपका three x plus two y को, थ्री एक्स प्लस में टू वाई प्लस में माइनस में ट्वेल्व, माइनस में two y minus twelve is equal to zero. Similarly अब दूसरे वाले लाइन की बात करते हैं जो कि इस पे है। अब इसको भी प्लॉट करेंगे तो निकालो स्केल, ये रहा स्केल और इसको हम इससे जोड़ देंगे, ये कुछ ऐसा मीट करेगा। थोड़ा सा इधर, इधर आओ आप और इसको इधर मीट कराओ, ये रहा, थोड़ा सा और इधर की तरफ, और ये मीट इस तरीके से हो गया है ना, ये मीट कराया और इधर की तरफ अब ये मीट हो गया, ये बन गई आपकी वाली लाइन, ठीक है। आया समझ, देख रहे हो, क्लियर है फंडा। ये जो लाइन बनेगी ये आपकी दूसरी लाइन बन गई, इसको पूरा यहां से, ये इसकी इक्वेशन क्या है, x माइनस का y, x माइनस का y प्लस का one is equal to zero. ये बनी दो लाइंस, सामने आपके दिख रहा है, सामने आपके बिल्कुल प्रॉपर तरीके से लाइन बना के दिखाई है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कहीं पे भी, ठीक है। सारे अब पॉइंट्स भी प्लॉट कर सकते हो आप यहां पे, चाहो तो पॉइंट्स भी प्लॉट कर लो, ठीक है। इंटरसेक्शन क्या है भाई, ये होगा इनका इंटरसेक्शन, ये वाला पॉइंट होगा टू कॉमा थ्री के आसपास होगा, ठीक है। जब आप निकालोगे तो टू कॉमा थ्री ही आएगा, टू कॉमा थ्री, हाँ ठीक है, टू कॉमा थ्री, अजी बिल्कुल ये पॉइंट निकलेगा इनका इंटरसेक्शन, जो कि क्या है टू कॉमा थ्री है। एक्स एक्सिस है टू और वाई एक्सिस क्या है थ्री, साफ साफ पता लग रहा है, थोड़ा सा इधर उधर हुआ है बट ओके है, पता लग रहा है टू कॉमा थ्री। हाँ जी, पहली चीज तो आ गई समझ में, ठीक है। ये जो पॉइंट है ये क्या है, ये है माइनस वन कॉमा जीरो, ये क्या पॉइंट है माइनस वन कॉमा जीरो। ये पॉइंट क्या था, ये था फोर कॉमा जीरो, और आ, कहां पे था ये पॉइंट था, ये था जीरो कॉमा वन, और ये वाला पॉइंट था जीरो कॉमा सिक्स। ये पॉइंट्स थे, ये पॉइंट्स थे हमारे, ठीक है। हमें क्वेश्चन में क्या बोला था भाई, लाइन बनाओ, इंटरसेक्शन निकालो, सब कुछ है, ठीक है। ये हमने लाइन बना दी, सबका इंटरसेक्शन बकायदा इंटरसेक्शन पॉइंट भी निकाल दिया टू कॉमा थ्री। क्वेश्चन में था कि ट्राइंगल के कोऑर्डिनेट्स निकालो, शेड द ट्राइंगल रीजन जो एक्स एक्सिस पे बन रहा है। ट्राइंगल रीजन है, किस पे बन रहा है, एक्स एक्सिस पे। एक्स एक्सिस पे बन रहा है मतलब कौन सा ट्राइंगल होगा, ये वाला ही होगा, यही वाला होगा, यही है भाई, यही वाला है जिसके पॉइंट्स क्या है, ये आपका एक ट्राइंगल का पॉइंट ए, ट्राइंगल का पॉइंट बी और ट्राइंगल का point C. A B C triangle बन रहा है जिसके कोऑर्डिनेट्स क्या है, two comma three, minus one comma zero and four comma zero. अगर प्रॉपर तरीके से इसको रिप्रेजेंट करोगे तो yes we can, we can draw this very very properly. ठीक है, थोड़ा सा टाइम लगा इसमें, हो लगता है नो डाउट, इसमें थोड़ा सा लगता है, ग्राफ पेपर में थोड़ा सा टाइम लगता है इसको, फिर इस तरीके से आप बड़े प्यारे तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हो। ये होता है आपका ग्राफिकल मेथड। ये एडिशनल था जिसमें आपको क्या निकालने थे, जिसमें आपको पॉइंट्स निकालने थे। ये एक है, ये दो है और ये तीन है। ठीक है, तीनों पॉइंट्स निकाल लिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट सॉल्यूशन की ओर। अब बेसिकली ये ग्राफिकल है, अब मेरे ख्याल से सभी बच्चे कर पाएंगे ग्राफिकल तरीके को। तो आगे बढ़ा जाता है नेक्स्ट टॉपिक की ओर। नेक्स्ट टॉपिक है आपका, अ, एल्जेब्रिक मेथड। जैसा कि हमने बताया एल्जेब्रिक बेसिकली दो पार्ट्स में होता है, एक सब्स्टिट्यूशन, दूसरा एलिमिनेशन। सब्स्टिट्यूशन मेथड का मतलब क्या होता है? सब्स्टिट्यूशन मेथड का मतलब क्या होता है कि हम क्या करते हैं, एक वैल्यू को सब्स्टिट्यूट कर देंगे। सब्स्टिट्यूट कर देंगे कैसे, समझाते हैं। देखो ऐसा होता है, दो इक्वेशन होती हैं, ये तो पता ही है, B one Y plus C one is equal to zero, यही है। अब दूसरी इक्वेशन होती है A two X plus B two Y plus C two is equal to zero, यही होता है। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, चाहे फर्स्ट इक्वेशन ले लो चाहे सेकंड इक्वेशन ले लो, वो आपकी टोटल चॉइस के ऊपर डिपेंड होता है। हम क्या करते हैं, अब दोनों वेरिएबल्स की अगर हम बात करें, चाहे x की बात करें चाहे y की बात करें, वो भी आपकी चॉइस के ऊपर होता है कि x की वैल्यू आपको निकालनी है x की निकाल लो, y की निकालनी है y की निकाल लो, कोई दिक्कत नहीं। पहले की निकालनी है पहले की निकाल लो, दूसरे की निकालनी है दूसरे की निकाल लो। तो दोनों की निकाल के दिखाते हैं। अगर हम ये बोलें कि a one x is equal to minus of C one minus of B one Y, तो यहां से x की वैल्यू क्या आ जाती है, x की वैल्यू आ जाती है माइनस का C one by A one minus का B one by A one into में y। ये क्या है, ये x की वैल्यू है। सिमिलरली अगर यहीं से आप y की वैल्यू भी निकालोगे तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, y की वैल्यू आ जाएगी C one by B one minus का माइनस का A one by B one into में x। ये क्या आ जाएगी, y की वैल्यू आ जाएगी। अब करना क्या होता है, इन वैल्यूज को निकाल के करना क्या होता है, देखो सिंपल सी बात है, x की वैल्यू निकालो, उसको यहां सब्स्टिट्यूट कर दो इसकी जगह, ठीक है। या फिर आपको बोलते, आप ऐसा बोलते नहीं नहीं मेरे को x नहीं करना, मेरे को y करना है, कोई बात नहीं, y की वैल्यू निकालो, यहां पे y की वैल्यू पुट करके सब्स्टिट्यूट कर दो, सिर्फ एक वेरिएबल बचेगा जो कि क्या होगा, x होगा, फिर उसके बाद उसको सॉल्व कर सकते हो। अच्छा, ये शायद मेरे ख्याल से कुछ बच्चों को समझ, समझ ना आए, रीजन ये थोड़ा अल्फाबेटिकल टर्म्स है, अल्फाबेटिकल टर्म्स होता है कि मैक्सिमम बच्चों को नहीं समझ आती हैं, कोई बात नहीं, एग्जाम्पल लेके समझा देते हैं। ये रहे आपके दो एग्जाम्पल्स, ठीक है, जिसमें से एक होमवर्क एक क्लास वर्क, एक अभी करवा देते हैं, एक आपके लिए खुद के लिए है, ठीक है। देते रहेंगे होमवर्क, देते रहेंगे, फिक्र मत करना, होमवर्क की फिक्र मत करना, बिल्कुल भी फिक्र मत करना होमवर्क की। होमवर्क आपको मिलता रहेगा दबा दबा के, क्योंकि जितना ज्यादा आप खुद से प्रैक्टिस करोगे, जितना ज्यादा आप खुद से सॉल्यूशन करोगे, उतना ज्यादा आप परफेक्ट बनोगे मैथ्स में, ठीक है। ये फर्स्ट वाला होमवर्क है क्योंकि थोड़ा सा इजी है। ये सेकंड वाला है अभी, क्योंकि देखने में थोड़ा सा डरावना लग रहा है, है ना, देखने में थोड़ा सा घबराहट लग रही है, ठीक है। तो ये आप खुद कर लोगे। ये है होमवर्क, होमवर्क दिया है, ठीक है। तो वापस क्यों आया, होमवर्क दे रखा था तो, ठीक है। चलो इसकी बात करते हैं। तो पहले तो इसको क्या बनाते हैं, स्टैंडर्ड फॉर्म में बनाते हैं। कभी भी इक्वेशन आपको इस तरीके से गिवन हो तो सब्स्टिट्यूशन मेथड लगाना हो तो क्या करना होता है, पहले स्टैंडर्ड फॉर्म में बनाओ इसको। किस फॉर्म में, स्टैंडर्ड फॉर्म में। स्टैंडर्ड फॉर्म मतलब भाई मल्टीप्लाई करके सिंपल लिख लो साइड बाय साइड। मतलब कहने का है कि सेवन वाई प्लस में ट्वेंटी वन माइनस का टू एक्स माइनस का फोर इज इक्वल टू फोर्टीन। ये पहली इक्वेशन है, अभी भी प्रॉपर नहीं बनी, चलो प्रॉपर बनाते हैं। ये बन जाएगा सेवन वाई माइनस का टू एक्स, और इन दोनों को देखो फोर्टीन इधर की तरफ जाएगा तो क्या बन जाएगा, पॉजिटिव का सेवन, ट्वेंटी वन माइनस का फोर्टीन क्या बन जाएगा, पॉजिटिव का सेवन, ठीक है, पॉजिटिव का सेवन माइनस का फोर क्या बन जाएगा, पॉजिटिव का थ्री इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। अब यहां से भाई किसी की वैल्यू निकाल लो, तो मैंने बोला सेवन वाई प्लस का थ्री वो किसके बराबर है, टू एक्स के बराबर है। तो x की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, x की वैल्यू आ गई seven y plus three divided by two. ये हमने किसको सॉल्व किया है, इक्वेशन नंबर वन को। किसको सॉल्व किया है, ये पहली इक्वेशन को सॉल्व किया है, ठीक है। सिंपली देखो सेवन को y से मल्टीप्लाई किया, seven y plus twenty one minus का टू एक्स माइनस का फोर, ठीक है। फोर्टीन इधर की तरफ आया तो ट्वेंटी वन माइनस फोर्टीन पॉजिटिव का सेवन बनेगा, पॉजिटिव का सेवन बनेगा यहाँ पे। सेवन माइनस का फोर करेंगे तो क्या बनेगा, पॉजिटिव का थ्री, पॉजिटिव थ्री आया, ये इक्वेशन आ गई। हमने क्या निकाला भाई, सब्स्टिट्यूशन मेथड से करना है, एक्स की वैल्यू निकाल ली। हमने क्या निकाली, एक्स की वैल्यू। देखो आप वाई की भी वैल्यू निकाल सकते थे, अभी हमारे दिमाग में एक्स आया तो एक्स कर दिया, ऐसे नहीं कर सकते, ऐसे ऐसे भी कर सकते हो और वाई की भी निकाल सकते हो। हम ये बोलने वाले थे कि ऐसे नहीं कर सकते वाई की वैल्यू, है ना। चलो ये आपका एक्स है, ठीक है, अच्छा एक्स आ गया। अब क्या, अब सेकंड इक्वेशन पे चलते हैं। फर्स्ट इक्वेशन का तो कर दिया हमने जो करना था, फर्स्ट इक्वेशन का तो जो करना था वो ये रहा इसके बगल में। अब चलो सेकंड पे चलते हैं। सेकंड पे लेके चलेंगे तो ये बनेगा आपका फोर वाई माइनस का एट, माइनस का एट प्लस का थ्री एक्स माइनस का नाइन माइनस का टू इज इक्वल टू जीरो। इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं तो ये होगा थ्री एक्स पॉजिटिव का फोर वाई पॉजिटिव का फोर वाई। देखो यहां तक ठीक है। अब यहां भी माइनस का एट आया था, माइनस का नाइन आया है और माइनस का टू आया है, ठीक है। तो टू और एट टेन एंड नाइन माइनस का नाइनटीन किसके बराबर, जीरो के बराबर। ये क्या है, इक्वेशन नंबर टू। ये क्या है, इक्वेशन नंबर टू। अब क्या हम इसकी वैल्यू यहां पुट कर सकते हैं? यही तो सब्स्टिट्यूशन मेथड है, इसी को सब्स्टिट्यूशन मेथड बोलते हैं। क्या करते हैं भाई, एक वेरिएबल की वैल्यू हम पहली इक्वेशन या दूसरी इक्वेशन में से एक वेरिएबल की वैल्यू निकालते हैं और उसको निकाल के हम इक्वेशन में पुट कर देते हैं, जैसे कि अभी कर रहे हैं। देखो x की वैल्यू हम पुट करेंगे तो देखो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा x की वैल्यू पुट करी तो ये हो गया थ्री, ब्रैकेट में x है आपका थ्री वाई प्लस में थ्री डिवाइडेड बाय टू प्लस में फोर वाई माइनस का nineteen is equal to zero. Correct है। इसको सिंप्लीफाई कर दो, सिंप्लीफाई करेंगे तो ये बन जाएगा ट्वेंटी वन वाई प्लस का नाइन और पूरा एलसीएम ले लेंगे तो ये हो जाएगा प्लस का एट वाई माइनस का thirty eight is equal to zero. क्या किया, साइड बाय साइड एलसीएम भी ले लिया, वाई वन बाय वन, और टू को उधर मल्टीप्लाई कर दिया, टू को क्या कर दिया, उधर से मल्टीप्लाई कर दिया, तो क्या हो गया, सीधा जीरो हो गया। ठीक है, देखो क्या किया भाई, एलसीएम ले लिया तो पहले तो ये थ्री से मल्टीप्लाई होंगे, ये दोनों थ्री से मल्टीप्लाई होंगे, सेवन वाई की जगह ट्वेंटी वन वाई और थ्री की जगह नाइन आ जाएगा। फिर ये टू एलसीएम लिया तो ये एट वाई हो जाएगा डिवाइडेड और माइनस का थर्टी एट हो जाएगा, और ये डिवाइडेड बाय टू होगा। डिवाइडेड बाय टू जब उधर की तरफ जाएगा तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा, जीरो मल्टीप्लाई जीरो मल्टीप्लाई टू तो जीरो बन गया, मतलब ये वाली इक्वेशन बन जाएगी। अब जरा इसको सॉल्व करके देखें तो ये आ जाएगा आपके पास ट्वेंटी नाइन वाई, क्या बन गया, twenty nine y, twenty one plus eight कितना हो जाएगा, ट्वेंटी नाइन, और इन दोनों को माइनस करोगे तो ये कितना आ जाएगा, माइनस का twenty nine is equal to zero. ठीक है, इसी को फर्दर लेके चले तो ट्वेंटी वाई की वैल्यू कितनी होगी, y will be equal to one, y की वैल्यू कितनी आ गई भाई, वाई वन आ गया। Y क्या आ गया भाई, यहीं से देख सकते हो, y is equal to twenty nine by twenty nine, twenty nine उधर गया, ट्वेंटी नाइन यहां डिवाइड मल्टीप्लाई में था, वहां जाके क्या हो जाएगा डिवाइड, तो y की वैल्यू कितनी आ गई वन, y की वैल्यू वन आ गई, ओके फाइन।
ये x था, x की वैल्यू क्या है, x is equals to seven y plus में थ्री डिवाइडेड बाय टू। Y की वैल्यू क्या आई है, वन, वैल्यू पुट करी तो ये कितना बन जाएगा, seven plus three by two, जो कि कितना बन जाएगा, टेन बाई टू। तो x की वैल्यू कितनी आ गई, x की वैल्यू आ जाएगी फाइव। तो सॉल्यूशन क्या बना हमारे पास, सॉल्यूशन बना कि जब x is equal to five बनेगा तो y की वैल्यू आएगी वन। This is our answer. ठीक है, ये है हमारा आंसर। कैसे किया, इस तरीके से किया, आराम आराम से, धीरे धीरे, समझ समझ के। ठीक है, ये है आपका सब्स्टिट्यूशन मेथड। इस तरीके से आप वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करोगे, ऐसे सब्स्टिट्यूट करोगे, इस तरीके से सब्स्टिट्यूट करोगे। भाई सिंपल सा सब्स्टिट्यूशन मेथड क्या होता है, दो वेरिएबल्स होते हैं, चैप्टर में ही हम पढ़ रहे हैं linear equation, pair of linear equation and two variables. Two variables हैं तो एक वैल्यू को, एक वेरिएबल की वैल्यू निकालोगे दूसरे वेरिएबल की फॉर्म में, x की वैल्यू निकाली y की फॉर्म में, या y की वैल्यू निकालोगे x की फॉर्म में। फिर उसको क्या करोगे, दो इक्वेशन थी, पहली इक्वेशन से जो x की वैल्यू आई है वो दूसरी इक्वेशन में हमने पुट कर दी। पुट करने के बाद सिंपली इसको सॉल्व करोगे, सिंपली सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगी भाई, सीधा सीधा y की वैल्यू आ जाएगी। Y की वैल्यू आ गई। फिर उसके बाद करोगे जो हमने इक्वेशन निकाली थी ये, इसमें y की वैल्यू पुट कर देंगे। Y की वैल्यू पुट करी तो क्या आ जाएगा, x आ जाएगा। तो आंसर ये होगा। आया समझ सभी को? क्लियर है फंडा अच्छे से, बढ़िया तरीके से? कोई डाउट तो नहीं है किसी को? कोई डाउट नहीं है। चलिए अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक की ओर, एलिमिनेशन मेथड। ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक की बढ़ और बढ़ते हैं। ये है आपका एलिमिनेशन मेथड। अब ये एलिमिनेशन मेथड क्या होता है, देखो एलिमिनेशन मेथड होता है जैसे सब्स्टिट्यूशन मेथड क्या है, सब्स्टिट्यूट करना है। एलिमिनेशन मेथड मतलब, एलिमिनेशन मतलब एलिमिनेट करना। क्या करना, एलिमिनेट करना। एलिमिनेट मतलब हटाना, एलिमिनेट मतलब हटाना। कैसे हटाओगे, देखो इस केस में क्या होता है, फिर से दो इक्वेशन है, x one a one y plus b one y x a one x plus b one y plus c one is equal to zero, पहली इक्वेशन। ऐसे ही a two x plus b two y plus में c two is equal to zero, दो इक्वेशन है। ठीक है, एलिमिनेशन मेथड का पहला कॉन्सेप्ट, पहला कॉन्सेप्ट क्या होता है, या तो x का या तो y का, दोनों में से किसी एक का कोफिशिएंट क्या कर दो, सेम कर दो। क्या कर दो, सेम कर दो। कोफिशिएंट ऑफ x या फिर y, और y should be same, should be same, same होने चाहिए। वो कैसे भाई? मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो अगर हम देखें यहां से इस फर्स्ट इक्वेशन में अगर मैं a2 से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये बन जाएगा ऐसा a2 a1x plus a2 b1y plus c1 a2 is equals to zero. ये बन गई हमारी पहली इक्वेशन, जिसमें क्या मल्टीप्लाई कर दिया भाई, इसको मल्टीप्लाई कर दिया हम लोगों ने a2 से। क्या करने के लिए, क्या करने के लिए? कोफिशिएंट ऑफ x same बनाने के लिए, क्योंकि मेथड क्या बोला है, कोफिशिएंट ऑफ x या फिर y same होना चाहिए। तो ये एक बन गया। अब दूसरे की बारी, इसमें क्या मल्टीप्लाई करना पड़ेगा भाई, इसमें a1 multiply करना पड़ेगा। तो ये वाली इक्वेशन क्या बन जाएगी, ये बन जाएगी a2 a1x plus में a1 a1 b2y plus a1 c2 is equal to zero. अब इन दोनों को आप क्या कर सकते हो, सब्ट्रैक्ट, माइनस कर दो। अब माइनस करोगे तो x क्या हो गया, फिनिश, x खत्म, y बच गया अकेला, निकाल लो y की वैल्यू। ऐसे एलिमिनेशन मेथड होता है, ठीक है। मतलब एलिमिनेशन का मतलब होता है एक वेरिएबल को एलिमिनेट करना होता है, हटाना होता है। कैसे? मतलब कोफिशिएंट को सेम करके। क्या करके? कोफिशिएंट्स को सेम करके। अब फिर से दो एग्जाम्पल, दो क्वेश्चंस यहां पे लेके आए हैं, फिर से दो क्वेश्चंस आप लोगों के लिए लेके आए हैं, दो ये रहे। अब दोनों में से आ, शायद आप सेकंड वाला कर लोगे, आसान है, सेकंड वाला इज मच बेटर। तो ये वाला आपका होमवर्क है ना, सेकंड कर लोगे ना भाई, सिंपल है। क्या करना है, अब आप बोलोगे यार ये डिनोमिनेटर में ना आ, किसी के सेवन है किसी के थ्री है, कोई बात नहीं, घबराने की जरूरत नहीं है, एलसीएम लेके काम खत्म करो, एलसीएम लो और काम खत्म करो, दिक्कत वाली बात ही नहीं है। अब ये है, ये थोड़ा सा कुछ ऐसा लग रहा है कि पहले इसको सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। पहले क्या करना पड़ेगा, सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। चलो आओ इसी को ही देखते हैं पहले तो, है ना। पहली इक्वेशन को देखें तो जो पहली इक्वेशन है वो क्या है, वो इस तरीके से है। इसको हम थोड़ा सा क्या कर देंगे, एलसीएम ले लेते हैं। तो एलसीएम ले लेंगे तो ये हो जाएगा थर्टी थ्री एक्स माइनस का y प्लस का सेवन प्लस का twenty two is equal to one one zero. पहले तो इतना बताओ, इतना समझ आया? देखो क्या किया, ये y plus seven divided by eleven था, माइनस बाहर था, तो पूरी इक्वेशन में इलेवन से डिवाइड कर दिया, पूरी इक्वेशन में एलसीएम ले लिया। तो इलेवन लेंगे तो ये थर्टी थ्री एक्स हो जाएगा, ये माइनस का y और ये यस माइनस का सेवन, ये भी माइनस का सेवन होगा, ये कुछ ऐसा आएगा, माइनस का y माइनस का सेवन और प्लस का ट्वेंटी टू क्यों होगा, क्योंकि पूरे का एलसीएम ले लिया। और ये इलेवन डिनोमिनेटर था, डिनोमिनेटर चला गया टेन के उधर, तो टेन इंटू इलेवन। तो ये बनी हमारी पहली इक्वेशन। अभी भी कंप्लीट नहीं है, अभी भी इसको कंप्लीट करना पड़ेगा। क्या कंप्लीट करना पड़ेगा भाई, ये बनेगा थर्टी थ्री एक्स माइनस का y, ठीक है, ये 22 उधर जाएगा, ये 22 उधर जाएगा, तो 111 में से 22 गए कितना हो जाएगा, एक सौ, एक सौ दस में से, एक सौ ग्यारह नहीं सॉरी, 110 में से one one ten minus twenty two, ये कितना हो जाएगा 88, 110 माइनस ट्वेंटी टू ये बन जाएगा 88, और ये 7 फिर इधर गया पॉजिटिव का, तो ये बन जाएगा पॉजिटिव का 7, और ये कितना आ गया ninety, seven and six, six होगा तो ये five, ninety five is equals to ninety five. Correct है, इतना समझ आ गया, ठीक है। मतलब हमारी पहली इक्वेशन तैयार होगी हमारे लिए, ठीक है। अब दूसरी इक्वेशन की बात करते हैं। दूसरी इक्वेशन क्या है, दूसरी इक्वेशन ये रही इसके बगल में, तो ये है टू वाई, अच्छा पूरा मल्टीप्लाई सेवन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो फोर्टीन वाई प्लस में एक्स प्लस में eleven will be equal to seventy. भाई यहां आपकी बार क्या किया है, सेवन से क्या कर दिया एलसीएम, सेवन का एलसीएम ले लिया तो ये कितना हो जाएगा फोर्टीन वाई, ये एक्स होगा, ये इलेवन होगा, और ये उधर की तरफ सेवन चला जाएगा तो क्या हो जाएगा सेवेंटी, कितना हो जाएगा सेवेंटी। अच्छा अब क्या हम इसको कुछ कर सकते हैं? हाँ जी बिल्कुल कर सकते हैं। यहां देखो ये है x प्लस में fourteen y is equals to eleven उधर की तरफ जाएगा तो सेवेंटी माइनस इलेवन कितना हो जाता है nine, six out of one fifty nine. तो ये तो थी हमारी इक्वेशन नंबर वन और ये थी हमारी इक्वेशन नंबर टू, करेक्ट है भाई। पहली और दूसरी इक्वेशन दोनों आ गई हमारे सामने, आमने सामने। अब एलिमिनेशन का पहला रूल, या तो कोफिशिएंट ऑफ एक्स सेम कर दो, इसका कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्या है थर्टी थ्री, उसका क्या है, उसका भाई एक्स ही है, चलो ठीक है एक्स की बात ठीक है, या फिर वाई का, यहां वाई क्या है माइनस का वन, और यहां वाई क्या है फोर्टीन, यहां क्या है फोर्टीन, ओके ओके, तो फोर्टीन है तो यहां पे एक्स में भी ट्रांसफॉर्म कर सकते हो, वाई में भी ट्रांसफॉर्म कर सकते हो। तो यहां पे क्या आसान पड़ेगा वो आपके ऊपर डिपेंड है, टोटल टोटली आपके ऊपर डिपेंड है। चाहो तो इस इक्वेशन को आप 14 से इंटू करके सॉल्व कर सकते हो, या फिर उस इक्वेशन को आप 33 से मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर सकते हो। तो चलो 33 से अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा 33x प्लस में 33 इंटू में 14y is equal to 59 into में 33, यही बनेगा 59 इंटू 33, यही होगा। क्लियर है? अब यहां से एक पर्टिकुलर इक्वेशन बनेगी, इनको जब आप सॉल्व करोगे तो खत्म, ये ऐसा हो जाएगा।
thirty three x minus का y is equal to ninety five और जो सेकंड इक्वेशन बनेगी, सेकंड इक्वेशन क्या बनेगी, ये बनेगी thirty three x, thirty three x ये बन जाएगा पॉजिटिव का थर्टी थ्री इंटू फोर्टीन करेंगे तो वो कितना हो जाएगा, फोर्टीन इंटू थर्टी थ्री, तो हो जाएगा two and five, four, forty two, तो ये हो जाएगा two six four, four sixty two minus का four sixty two y is equals to fifty nine into thirty three. तो यहां से आप लोग इसकी वैल्यू बड़े आसानी से निकाल सकते हो, माइनस प्लस माइनस, यहां से x एलिमिनेट हो गया, y की वैल्यू निकाल लो, y is equal to question mark, y आ गया तो फिर x भी निकाल सकते हैं, y आ गया तो फिर हम आसानी से x भी निकाल सकते हैं। ठीक है, क्लियर है सभी को? Okay okay okay, fine fine fine. हम्म, ठीक है, ये था आपका एलिमिनेशन मेथड जिसमें से आपका एक क्वेश्चन होमवर्क के तौर पे दिया था। अच्छा, ये अब तक जो हमने करवाया है, जो कि क्या-क्या है मैं बता देता हूं एक बार फटाफट से। Graphical method, representation, number of solutions, algebraic method के दो टाइप्स, सब्स्टिट्यूशन एंड एलिमिनेशन, जिसमें से एक क्वेश्चन होमवर्क के तौर पे दिया है और इसका सॉल्यूशन आप खुद फाइंड करोगे। देखते हैं कितने बच्चे इसको सॉल्व कर पाते हैं। Y की वैल्यू आपको खुद को सॉल्व करनी है, कैलकुलेशन पार्ट बच गया है, सिर्फ और सिर्फ कैलकुलेशन पार्ट बचा है यहाँ पे, आसानी से कर सकते हो। अब जो कि मेजर पार्ट बच रहा है इस चैप्टर का, मेजर पार्ट क्या है? मेजर पार्ट है वर्ड प्रॉब्लम। मेजर पार्ट क्या है? Word problem. देखो सब्स्टिट्यूशन आसानी से कर दोगे, सिर्फ इक्वेशन इक्वेशन गिवन होगी तो बहुत आसानी से, एलिमिनेशन गिवन होगी, मल्टीप्लिकेशन थोड़ा सा, थोड़ा सा बैठता है, थोड़ा सा वहां पे भी हो जाएगा आसानी से, बट जो प्रॉब्लम आती है वो यहां से आती है। क्या है? वर्ड प्रॉब्लम्स क्वेश्चंस हैं। अब जो क्वेश्चंस यहां से आते हैं और ये जो टॉपिक है ये much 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 important topic है, मतलब सबसे ज्यादा पूरे चैप्टर का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और यस, नो डाउट यहीं से ही आते हैं, नो डाउट यहीं से ही मैक्सिमम चांसेस होते हैं कि आपके क्वेश्चंस आए। ठीक है, केस स्टडी तो बहुत कम आती है, linear equation in two variable से केस स्टडी तो चांसेस बहुत कम होती है, मैक्सिमम चांसेस होते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन से या एपी से आए, क्वाड्रेटिक इक्वेशन या एपी से। लीनियर इक्वेशन से बहुत कम चांसेस होते हैं। जो क्वेश्चंस आता है वो वर्ड प्रॉब्लम्स आता है। क्वेश्चन आ जाएगा कि भाई डिजिट का क्वेश्चन, टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस क्या क्या होते हैं इसमें, डिजिट का क्वेश्चन आ जाएगा कि भाई इतने डिजिट है ये बताओ, सन एंड फादर का क्वेश्चन आ जाएगा, एज का क्वेश्चन आ जाएगा, ठीक है, फिर फ्रैक्शन का भी क्वेश्चन बनता है यहां से, ठीक है, फ्रैक्शन का क्वेश्चन बन जाएगा, फिर क्या बन जाएगा, फिर बन जाएगा कॉस्टिंग का क्वेश्चन बन सकता है, कॉस्टिंग का क्वेश्चन। अब डिजिट का नंबर कैसे हो सकता है कि भाई दो डिजिट के नंबर हैं, वंस एंड टेंस, उसका रेसिप्रोकल जो करेंगे तो वो 23 कम है ओरिजिनल नंबर से, ठीक है। एज का क्वेश्चन कैसे बनेगा कि भाई अजय है, अजय के फादर हैं, 10 साल पहले अजय के, अजय के फादर क्या थे, 20 गुना थे, ठीक है, फिर 6 साल के बाद 10 गुना बच गए, ठीक है, ऐसा क्वेश्चन बन सकता है। फ्रैक्शन का क्वेश्चन कैसा बन सकता है? फ्रैक्शन का क्वेश्चन ऐसा बन सकता है कि एक फ्रैक्शन है, जब हम सिर्फ 2 ही ऐड करेंगे न्यूमरेटर में तो फ्रैक्शन ये बनेगा, और अगर दोनों से माइनस वन कर देंगे तो ये फ्रैक्शन इस तरीके से बन जाएगा। इस तरीके से आपका फ्रैक्शन का क्वेश्चन बन सकता है। उसके बाद कॉस्टिंग का क्वेश्चन कैसे बनता है? कॉस्टिंग का क्वेश्चन बनेगा, अभी बहुत टाइप्स अभी भी और भी हैं, ठीक है, और भी टाइप्स हैं। कॉस्टिंग का क्वेश्चन ऐसे बनेगा कि एक कार है, एक रूट पे चल रही है, 1 किलोमीटर तक उसके चार्जेस क्या है, फिक्स हैं, मतलब 2 किलोमीटर तक उसके चार्जेस क्या है, फिक्स्ड हैं, बट उसके बाद जैसे ही एक फिक्स्ड किलोमीटर कवर होते हैं तो हर एक किलोमीटर के चार्जेस लगना शुरू हो जाते हैं। इस तरीके का क्वेश्चन का क्वेश्चन आ सकता है। तो मतलब मान के चलो इन टॉपिक में से चांसेस बनते हैं। कोशिश हमने करी है कि हम लेके आए हैं, कुछ कुछ क्वेश्चंस हम लेके आए हैं जो कि हमें हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से लगता है इंपॉर्टेंट है, एंड जो प्रीवियसली आप लोगों के पेपर में आए हैं, बोर्ड्स पेपर में आए हुए हैं क्वेश्चंस, वो हम लेके आए हैं। हम सिर्फ और सिर्फ इक्वेशंस आप लोगों को बना के दिखाएंगे कि भाई इस तरीके से इक्वेशन बन गई। बाकी यहां पे क्वेश्चंस में मैक्सिमम टाइम्स ये होता है कि गिवन नहीं होता कि आपको सॉल्यूशन कैसे करना है, ग्राफिकल मेथड से करना है कि सब्स्टिट्यूशन से करना है कि एलिमिनेशन से करना है। यूजुअली ग्राफिकल मेथड कोई बच्चा फॉलो नहीं करता क्योंकि उसमें बहुत ज्यादा टाइम लगता है, ठीक है। मैक्सिमम बच्चे प्रेफर करते हैं सब्स्टिट्यूशन मेथड या फिर एलिमिनेशन मेथड। अब वो आपकी चॉइस के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन सा इजी लगता है, ठीक है। इक्वेशन हम बना के दिखाएंगे, बाकी सॉल्यूशन करना आपका काम। एक आधे क्वेश्चंस जिसमें हमें लगेगा कि आप थोड़ा सा फंस जाओगे, थोड़ा सा दिक्कत देगी, वो हम करवा देंगे, ठीक है। चलो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, जो कि हम बोल रहे थे कि डिजिट, डिजिट का क्वेश्चन, वो डिजिट का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। तो क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन इस तरीके का है, the sum of two digit number, दो डिजिट का नंबर है, मतलब जो नंबर होगा वो क्या होगा, ऐसा होगा, वंस डिजिट पे कुछ होगा, टेंस डिजिट पे कुछ होगा, ठीक है। अच्छा, the sum of two digit number and the number obtained by reversing the digit is 66, is 66, ठीक है। Sum of two digit number, तो हमने बोला, एज्यूम किया कि वंस प्लेस पे है एक्स और टेंस प्लेस पे क्या है, वाई, ठीक है। वंस प्लेस पे क्या है, वंस प्लेस पे है एक्स और टेंस प्लेस पे क्या है, वाई। तो एक एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझाना चाहेंगे, फॉर एग्जाम्पल अभी क्वेश्चन स्टार्ट नहीं कर रहे, सिर्फ एग्जांपल दे रहे हैं। फॉर एग्जांपल अगर 32 एक नंबर है, 32, ठीक है, जहां पे हम क्या बोल रहे हैं फिलहाल अभी जैसे बताया, वंस पे 2 है, टेंस पे क्या है, टेंस पे है 3। तो इस नंबर को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है आप लोगों ने पढ़ा है ये फोर्थ क्लास में, फिफ्थ में तो नहीं होगा, फोर्थ क्लास में है। तो होता कैसे है, 3 इंटू में 10 प्लस में 2, तभी जाके 32 बनता है, तभी जाके ये नंबर क्या बनेगा, 32 बनेगा। क्लियर है, इतना तो पता ही होगा, ठीक है। ये आपका रफ, ये आपका समझाने के लिए है, ये क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। ये आपको फॉर एग्जांपल के तौर पे हम समझा रहे हैं कि इस तरीके से नंबर बनता है। अगर वंस प्लेस पे 2 है तो टेंस प्लेस पे 3 है, तो नंबर किस तरीके से बनता है, टेंस प्लेस पे जो नंबर है उसको 10 से मल्टीप्लाई करके जो वंस पे है उसको ऐड किया जाता है। तो 3 into ten thirty, thirty plus two is thirty two. तो हम जो नंबर ले रहे हैं टेंस प्लेस पे है वाई, वंस प्लेस पे है एक्स, तो एक्चुअल ये जो नंबर है ये है कुछ ऐसा, टेन वाई प्लस में एक्स, ये है ओरिजिनल नंबर, ये क्या है, एक्चुअल नंबर, एक्चुअल नंबर, ठीक है, क्लियर है। अब जरा देखते हैं बोला क्या गया है, the sum of two digit number, दो डिजिट का नंबर का sum and the number obtained by reversing the digit is 66। मतलब इसका और इसका जब रिवर्स करेंगे, रिवर्स मतलब, रिवर्स का मतलब क्या होता है, रिवर्स का मतलब होता है कि जो वंस पे था वो टेंस पे चला गया, जो टेंस पे था वो वंस पे चला गया, मतलब घूम गया, उल्टा हो गया। तो इसका रिवर्स ऑर्डर क्या होगा वो भी समझा देते हैं। रिवर्स नंबर वो क्या हो जाएगा भाई, वो हो जाएगा टेन वाई प्लस में एक्स, वो क्या हो जाएगा टेन वाई प्लस एक्स। अगर ये एक्चुअल है, अगर ये एक्चुअल है तो इसका रिवर्स क्या होगा, ये होगा टी जीरो, ये हो जाएगा एक्स और ये हो जाएगा वाई। ये है आपका रिवर्स नंबर, रिवर्स, ठीक है, क्लियर है, दिखाई दे रहा है। टेंस पोजीशन पे एक्स आ जाएगा, वंस पोजीशन पे वाई आ जाएगा। अब according to question the sum of two digit number and the number obtained by reversing the digit is 66, मतलब इन दोनों का सम किसके बराबर है, 66 के बराबर है। क्यों, क्वेश्चन में गिवन है, एक्चुअल नंबर ये है, रिवर्स करके ये आ रहा है। तो यहां से हम ATQ अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हम बोल सकते हैं कि टेन वाई प्लस में एक्स ब्रैकेट में प्लस बीच में आएगा क्योंकि दोनों का सम हो रहा है प्लस में, यहां होगा टेन एक्स प्लस में वाई, ये कितना हो जाएगा भाई, ये 66 होगा क्योंकि बोला गया है। तो यहां से हम क्या बोल सकते हैं, eleven y plus eleven x, वो कितना हो जाएगा 66, मतलब एक्स प्लस वाई वो किसके बराबर हो गया, 6 के बराबर। ये हमारी है पहली इक्वेशन।
ये हमारी क्या है? इक्वेशन नंबर वन। ये हमारी क्या है? ये हमारी है इक्वेशन नंबर वन। इतना समझ आ गया, ठीक है, ओके फाइन, पहली इक्वेशन समझ आ गई, करेक्ट है। अच्छा आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे है कि if the digit of the number differs by two, बोला क्या गया है, जो डिजिट है मतलब y और x में डिफरेंस कितने का है, y और x में डिफरेंस है दो का। कितने का डिफरेंस है? दो का डिफरेंस है। चलो इसको यहां डिटेल में समझाते हैं। देखो बोला क्या गया है, टेंस पे था, वंस पे था, हम बोल रहे हैं कि टेंस पे है y और ये है x। अच्छा यहां एक कंडीशन हमने लिखी, भाई कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा ये भी नहीं पता, तो चलो हमने बोल दिया कि भाई y बड़ा है x से। हमने क्या बोल दिया, भाई y बड़ा है x से। तो दूसरी इक्वेशन में बोला है कि जो दोनों नंबर का डिफरेंस है ना, दोनों नंबर क्या, कौन से दोनों नंबर, भाई ये दोनों नंबर, ये तो पूरी डिजिट है, ठीक है, इन दोनों नंबर्स के बीच में if the digit of the number, digit of the number, ये दोनों क्या है, डिजिट होती है, ये पूरा कंबाइंड क्या बनता है, एक नंबर बनता है। ये नंबर है, ये नंबर है, ये दोनों क्या है, डिजिट है, तो इन दोनों डिजिट का डिफरेंस है टू के बराबर। और हमने बोला कि भाई y बड़ा है x से, तो यहां पे जो सेकंड इक्वेशन है वो है कि y माइनस का x is equal to two, correct है। ये बन गई हमारी इक्वेशन नंबर टू। ये क्या बन गई, ये बन गई इक्वेशन नंबर टू। सॉल्व करना इज मच मोर आसान काम है ना, सिंपल सा ऐड भी करोगे तो एक्स एक्स एलिमिनेट हो जाएगा, सिंपल एक्स एक्स एलिमिनेट हो जाएगा और टू वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एट। वाई कितना बन गया, वाई आपका फोर बन गया। वाई कितना बन गया भाई, वाई फोर बन गया। तो वाई जब फोर बन गया तो four minus x is equal to two, तो एक्स की वैल्यू कितनी बन गई, एक्स की वैल्यू टू बन गई। तो आपका नंबर क्या है, एक्चुअल नंबर, एक्चुअल नंबर क्या था, हमें क्या फाइंड करना है, how many such numbers are there, find the number, number find करना है। तो भाई एक्चुअल नंबर था ten y plus x, ten y plus x, तो ये हो जाएगा फोर्टी टू। एक्चुअल नंबर क्या है फोर्टी टू, एक्स की वैल्यू क्या है टू, वाई की वैल्यू है फोर। क्यों है, क्योंकि वाई हमने माना है बड़ा है एक्स से, ठीक है। अब यहां पे आए एक्स बड़ा मान सकते थे वाई से, बिल्कुल ठीक है, एक्स मान सकते थे बड़ा वाई से, तो यहां पे क्या हो जाता, फिर एक और केस बनता, अगर फिर एक और केस बनता, अगर आपका एक्स बड़ा होता वाई से, अगर आपका एक्स बड़ा होता वाई से, तो उस केस में क्या होता, नंबर चेंज होके 24 बन जाता, नंबर चेंज होके क्या बन जाता, 24 बन जाता। आई बात समझ, ठीक है, क्या बन जाता 24। तो ऐसे कितने केस हैं, एक केस हो सकता है जहां पे x बड़ा हो y से, एक केस हो सकता है कि जहां पे y बड़ा है x से, दो केस हो सकते हैं, पहला केस और यह है दूसरा केस, दो टाइप, दो टाइप के बनेंगे। एक, एक तो एक्चुअल नंबर होगा 42 जब y बड़ा है x से, एक केस हो सकता है कि भाई जब x बड़ा है y से, ठीक है।
समझ आया? तो नंबर 42 भी हो सकता है, 24 भी हो सकता है, बट साथ साथ कंडीशन भी याद रखना इनकी, साथ साथ कंडीशंस भी याद रखना। ऐसे टाइप्स के क्वेश्चन, एक वर्ड प्रॉब्लम इस टाइप्स का भी आता है आपका, जो कि थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होता है, बच्चे समझ नहीं पाते क्या डिजिट है, क्या नंबर है, क्या है। सिंपल सी बात है, यहां पे इतना याद रखने वाली बात है कि सिंपल अकेला वाई अकेला एक्स, इनको बोला जाता है डिजिट। इनको क्या बोला जाएगा? डिजिट। अब जब ये कंबाइंड लिखा जाएगा, जैसे यहां ये क्या है 2 और 3, ये क्या है? ये है डिजिट, ये क्या है? डिजिट। और ये जो कंप्लीट 32 है ये क्या है? ये है नंबर। ये क्या है? नंबर। ये क्या है? एक नंबर है ये, ठीक है। बस यही ये चीज है समझने की, ये चीज समझ आ गई, बात बन गई, ठीक है। ये आपका 2019 के पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है, ये ही सेम क्वेश्चन 21 में भी आया था, सेम यही वाला 21 में भी आया था, ठीक है। थोड़ा सा इंटरचेंज था, दो की जगह 66 नहीं था, ये 66 की जगह कुछ और था, ठीक है। आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन, हम्म, जो हम चार्ज वाला क्वेश्चन बोल रहे थे ना, चार्ज वाला क्वेश्चन है ये, चार्ज वाला क्वेश्चन है ये आपकी स्क्रीन पर। इस टाइप के वर्ड प्रॉब्लम्स आते हैं और यस आने चाहिए, और आप लोगों को इनको सॉल्व करना भी आना चाहिए। होने को, होने को होता क्या है, इजी है, है ना, इजी है, बट थोड़ा सा ट्रिकी है, क्योंकि जब हम वर्ड से इक्वेशन बनाते हैं तो कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जो हमें क्या कर देते हैं, कंफ्यूज, सॉरी, कंफ्यूज कर देते हैं। कुछ वर्ड्स क्या कर देते हैं, कंफ्यूज कर देते हैं। तो कुछ कंफ्यूजिंग वर्ड्स यहां पे हम बताएंगे आपको, जैसे लास्ट क्वेश्चन में डिजिट और नंबर का था, वहां क्लियर कर दिया आप लोगों को, ठीक है। अब ये वाला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन क्या है, देखो क्वेश्चन बोला है कि टैक्सी है, taxi charge in a city consist of a fixed charge. हाँ ये देखो फिक्स्ड चार्ज का क्वेश्चन है, ठीक है। Together and charges the distance covered, ठीक है। For a distance of 10 kilometre the charge पे, अच्छा जब 10 किलोमीटर चली है तो 105 रुपए लिए, और जब 15 किलोमीटर चली तो उसके लिए लिए 155 रुपए, मतलब 10 किलोमीटर के 105 रुपीज ले रहा है और 15 किलोमीटर के ले रहा है 155 रुपीज, ठीक है। अच्छा ये भी बोला गया है क्वेश्चन में कि जब एक पर्टिकुलर सिटी में चलेगी तो इसका ना फिक्स चार्ज होगा, एक फिक्स चार्ज होगा होगा, ठीक है। What are the fix charges and the charges per kilometre, मतलब कि जैसे आप टैक्सी में बैठे, उसने बोला देखो भाई साहब चाहे आप कितने किलोमीटर जाओ, मैं ना 20 रुपए तो लूंगा लूंगा, और जितने किलोमीटर जाओगे ना उसके हिसाब से जोड़ूंगा भी।
ठीक है, तो जो फिक्स्ड चार्ज है वो तो चाहे आप 10 किलोमीटर करो, चाहे आप 20 किलोमीटर करो, चाहे आप 30 किलोमीटर करो, वो लगना ही है। तो इस फिक्स्ड चार्ज को हम क्या ले लेते हैं, आपको लेना है, एज्यूम करना है कि फिक्स्ड चार्ज हमने क्या माना है, एक्स रुपीज। क्या माना है, एक्स रुपीज। और जो पर किलोमीटर चार्जेस लग रहे हैं, पर किलोमीटर चार्जेस लग रहे हैं, वो क्या माना है, वो वाई रुपीज पर किलोमीटर, पर किलोमीटर, एक किलोमीटर का वाई रुपीज, दो किलोमीटर का टू वाई, तीन किलोमीटर का तीन वाई। ठीक है, ये दो चीज आपको लिखनी पड़ेगी क्वेश्चन में। अच्छा आगे आगे चलो देखते हैं। बोला गया है दस किलोमीटर के एक सौ पांच रुपए लगे। चलो दस किलोमीटर मतलब एक्स तो फिक्स चार्ज लगे और दस वाई जो उसने भाई कवर किया, दस किलोमीटर किया है और एक किलोमीटर का वाई रुपीज है, तो दस किलोमीटर के कितने हो जाएंगे, दस वाई हो जाएंगे। इसकी कॉस्ट कितनी पड़ी है, एक सौ पांच पड़ी है। तो ये बन गई हमारी इक्वेशन नंबर वन। ठीक है, अब बात करते हैं सेकंड इक्वेशन की। सेकंड इक्वेशन क्या है भाई, पंद्रह किलोमीटर चला है तो वो फिक्स चार्ज तो फिर भी लगेगा, तो फिक्स चार्ज लगेगा x प्लस फिफ्टीन वाई जो कि किसके बराबर है, वन हंड्रेड एंड फिफ्टी फाइव। ये बन गई आपकी इक्वेशन नंबर टू, ये बन गई आपकी इक्वेशन नंबर टू। अब इसको आप सॉल्व करो, चाहे एलिमिनेशन से चाहे सब्स्टिट्यूशन से, वो आपका कॉल है। ठीक है, वो आपका कॉल है। आप इसको सब्स्टिट्यूशन से करना चाहो सब्स्टिट्यूशन से करो, कोई दिक्कत नहीं। एलिमिनेशन से करना चाहो एलिमिनेशन से भी कर सकते हो। अब यहां पे ये क्वेश्चन आपके हवाले, अब ये आप खुद करोगे। ठीक है, ट्राई करना, कोशिश करना खुद से करने की। ठीक है, कर लोगे ना, सिंपल सा है। दो इक्वेशन है, पहली इक्वेशन दूसरी इक्वेशन। एक्स की वैल्यू निकालनी है, एक्स मतलब फिक्स चार्ज, फिक्स चार्ज की वैल्यू निकालनी है। उसके बाद वाई, वाई क्या है, पर किलोमीटर चार्ज कितना है, पर किलोमीटर चार्ज निकालना है। ठीक है, सिंपल सा फंडा है, हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और बड़ा ही जबरदस्त क्वेश्चन, ये होमवर्क है, ये मेरे ख्याल से दूसरा क्वेश्चन होम ना, तीसरा क्वेश्चन होमवर्क के तौर पे, तीसरा क्वेश्चन है होमवर्क के तौर पे। अब इस क्वेश्चन में है क्या, देखो ये आपका 2022 एडिशनल पेपर में पूछा गया है, sample paper, additional sample paper 2022 का, वहां ये क्वेश्चन पूछा गया है। अब क्वेश्चन है क्या, क्वेश्चन है कि आपको ये चेक करना है कि ये पहले तो तीन लाइन है, वो नहीं चेक करना कि ये तीन लाइन है, लाइन तो है ये। बोला गया है check whether the three lines represent the equations given below intersect at common points. मतलब ये चेक करना है क्या ये तीनों की तीनों जो लाइंस हैं, क्या इन तीनों का इंटरसेक्टिंग पॉइंट कॉमन है क्या, मतलब सेम है क्या। मतलब कहने का ये है कि ये एक लाइन है, ये दूसरी लाइन है, तीसरी लाइन, मतलब ये तीनों एक ही पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही हैं कि नहीं कर रही हैं। कैसे करोगे, है ना। करोगे कैसे भाई? सिंपल सा फंडा है, घबराने की जरूरत है ही नहीं, थोड़ा सा मेहनत है, थोड़ा सा एक्स्ट्रा मेहनत है बल्कि, ठीक है। करना क्या है, देखो इन दोनों का इंटरसेक्टिंग पॉइंट निकाल लो, ठीक है, एक, फिर इन दोनों का इंटरसेक्टिंग पॉइंट निकाल लो, ठीक, फिर उसके बाद इन दोनों का निकाल लो। मतलब तीन बार क्या करना पड़ेगा, एलिमिनेशन मेथड। अगर आपको अच्छा लगता है तो तीनों में एलिमिनेशन कर दो, अगर सब्स्टिट्यूशन अच्छा लगता है तो तीनों में सब्स्टिट्यूशन कर दो। मतलब तीन बार करना है, एक बार first second, second third and first and third. Cross check करने के लिए तो करना पड़ेगा, क्रॉस चेक करने के लिए तो आपको करना ही पड़ेगा, ठीक है। या ठीक है, एक और सिंपल तरीका है। सिंपल तरीका क्या है कि फर्स्ट और सेकंड को एक बार किया, सेकंड और थर्ड को एक बार किया, ठीक है, इंटरसेक्टिंग पॉइंट आ गया, इंटरसेक्टिंग पॉइंट आ गया, चेक कर लो फर्स्ट और सेकंड में, ठीक है। अच्छा मैं बता देता हूं, देखो क्या है, देखो सिंपल सा, first equation and second equation, ठीक है, second equation and third equation, इन दोनों को कर लोगे, अगर कॉमन आ रहा है तो वही बात पक्की हो जाएगी, वही बात पक्की है कि तीनों इंटरसेक्ट हो रहे हैं। बस ये दो करना है और ये आपको करना पड़ेगा फर्स्ट एंड थर्ड करना पड़ेगा कॉन्फर्मेशन के लिए, ठीक है, वेरीफाई करने के लिए, सिर्फ सिर्फ वेरीफाई करने के लिए, ये वेरीफाई करने के लिए करना पड़ेगा। वन क्या है, one equation, two equation, three equation, ठीक है। वन और टू को एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करो, टू और थ्री को एलिमिनेशन से करो, दोनों पॉइंट्स वैसे सेम आएंगे, सेम आएंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि भाई तीनों के सेम है, बट फिर भी आपको क्रॉस चेक करना पड़ेगा वन एंड थ्री को करके, वन और थ्री को पॉइंट्स, कॉमन पॉइंट्स निकाल के करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है होमवर्क के तौर पे, ये आप ट्राई करना खुद से, एच डब्ल्यू, ठीक है, हो जाएगा, इजी है नो डाउट, बड़ा प्यारा और अच्छा क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है। चलिए अब कितने क्वेश्चंस बच रहे हैं, एक आपका एक और अच्छा सा रेशियो वाला, नहीं ये होमवर्क दिया जाएगा, फ्रैक्शन वाला क्वेश्चन लाओ भाई, हाँ फ्रैक्शन वाला क्वेश्चन, नहीं तो हम बोल रहे थे कि फ्रैक्शन वाला एक क्वेश्चन बच रहा है। ये है एक और बड़ा प्यारा और अच्छा क्वेश्चन, एक और जबरदस्त मस्त झकास क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बेसिकली फ्रैक्शन का है। फ्रैक्शन क्या होता है? न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर होता है। फ्रैक्शन क्या होता है? न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर होता है। क्वेश्चन समझिए और फिर देखते हैं है क्या। क्वेश्चन है, a fraction become nine by eleven, एक फ्रैक्शन नौ बटे ग्यारह बन जाता है। कब बनता है? If x, if two is added in both numerator and denominator, numerator और डिनोमिनेटर में टू को जब ऐड करेंगे तब। तो चलो ठीक है, हमने बोला कि फ्रैक्शन को हमने क्या एज्यूम किया है कि let, let fraction be x by y. Fraction को क्या बोला है? एक्स बाय वाई, मतलब न्यूमरेटर को हमने बोला है एक्स और डिनोमिनेटर को क्या बोला है? वाई बोला है। तो अकॉर्डिंग टू पहली कंडीशन, अकॉर्डिंग टू पहली कंडीशन, पहली कंडीशन क्या है कि x plus two divided by y plus two वो किसके बराबर होगा? वो नौ बटे ग्यारह के बराबर होगा, नाइन बाई इलेवन के बराबर होगा, बोला गया है। A fraction becomes nine by eleven if two added in numerator and denominator. दो न्यूमरेटर में ऐड किया है, दो डिनोमिनेटर में ऐड किया तो क्या बन जाएगा? नौ बटे ग्यारह बन जाएगा। इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपके पास क्या बन जाएगा? इलेवन एक्स प्लस में twenty two is equal to nine y plus में एटीन। ठीक है, सिमिलरली ये बन जाएगा इलेवन एक्स माइनस का नाइन वाई प्लस का फोर इज इक्वल टू जीरो। ये हमारी पहली इक्वेशन है, ये हमारी क्या है? पहली इक्वेशन है। ठीक है, करेक्ट है भाई। ग्यारह एक्स नाइन इधर चला जाएगा, अठारह इधर आएगा तो क्या बन जाएगा? पॉजिटिव का फोर। ये पहली इक्वेशन है, पहली इक्वेशन जब दो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में ऐड किया है। Next, and denominator if three is added to both numerator and denominator, अगर थ्री को न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में ऐड किया, मतलब x plus three divided by y plus three, x plus three divided by y plus three, numerator में थ्री ऐड किया है तो फ्रैक्शन क्या बन जाएगा? फाइव बाई सिक्स। तब फ्रैक्शन क्या बन जाएगा? फाइव बाई सिक्स। इसको सॉल्व करेंगे तो ये बन जाएगा सिक्स एक्स प्लस में eighteen is equal to five y plus में फिफ्टीन। तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये बन जाएगा सिक्स एक्स माइनस का फाइव वाई एंड प्लस में थर्टीन इज इक्वल टू जीरो। ये आपकी सेकेंड इक्वेशन, ये क्या है आपकी सेकेंड इक्वेशन। फर्स्ट इक्वेशन ये रही, सेकेंड इक्वेशन ये रही। आपका जो मन करे सब्स्टिट्यूशन या एलिमिनेशन, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड है। आपको क्या फाइंड करना है? फ्रैक्शन फाइंड करना है। क्या मतलब है? एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करनी है। ठीक है, ये है कुछ आपके वर्ड प्रॉब्लम्स जो आपको, जो आपके पेपर में चांसेस होते हैं आने के, जो कि सीखना क्या है, मोटिव यहां पे ये था इनको करवाने का कि आप सीखें कि कैसे इक्वेशन बनाई जाएंगी। मेन मोटिव है ये। एक बार आपको इक्वेशन निकालनी आ गई, फिर substitution method, elimination method is much more easier task. ठीक है, ठीक है, क्लियर है। यहां से आप x की वैल्यू निकालिए एंड y की वैल्यू निकालिए। ठीक है, सॉल्व कर सकते हैं। अच्छा, ये है सिक्स एक्स, ये है फाइव वाई, इधर की तरफ क्या है इलेवन एक्स नाइन वाई। तो अगर ध्यान से देखें, ओके, तो y एंड y, तो मतलब मल्टीप्लाई तो करना पड़ेगा, एक का तो कोफिशिएंट सेम बनाना ही पड़ेगा, चाहे x का चाहे y का, वो आपके भरोसे। ठीक है, अब लास्ट क्वेश्चन वर्ड प्रॉब्लम का, जो फिर से एक होमवर्क है, ये होमवर्क है, ट्राई करना, एक बार ट्राई करना इस क्वेश्चन को करने की। सॉल्यूशन सिंपल, सारे सॉल्यूशंस देखो, एलिमिनेशन सब्स्टिट्यूशन मेथड इज, uh, बड़ा टास्क नहीं है, बट जो बड़े टास्क हैं वो है ये।
अब यहां आप लोग बोलोगे कि इस क्वेश्चन को क्या देने की जरूरत है यहां पे, है ना, इस क्वेश्चन को क्या देने की जरूरत है, तो कुछ भी नहीं है क्वेश्चन, बट इसी क्वेश्चन में बहुत कुछ छिपा हुआ है। क्या छिपा हुआ है देखो, the ratios of income of two person, दो पर्सन की इनकम का रेशियो है नाइन रेशियो सेवन। क्या रेशियो गिवन है? नाइन रेशियो सेवन गिवन है, and ratios of their expenditure भी गिवन है फोर रेशियो थ्री। आप बोलोगे यार रेशियो रेशियो गिवन है सर, क्या मजाक हो रहा है, ये रेशियो गिवन है, रेशियो से कब से आने लगा? बट ध्यान से देखना, हम बोल सकते हैं कि जो फर्स्ट पर्सन है, फर्स्ट पर्सन है उसकी इनकम कितनी मान सकते हैं, उसकी इनकम होगी नाइन एक्स, ठीक है। जो सेकंड पर्सन होगा उसकी इनकम क्या होगी, उसकी इनकम होगी सेवन एक्स, उसकी इनकम क्या होगी सेवन एक्स। अब जो मैक्सिमम मिस्टेक्स आप यहां पे अब करोगे वो क्या होगी वो सुनना। अब दूसरा क्या दे रखा है, एक्सपेंडिचर दे रखा है, तो फर्स्ट पर्सन का एक्सपेंडिचर वो क्या होगा फोर एक्स, ठीक है। ये गलती करोगे आप, आप क्या कर दोगे, यहां फोर एक्स कर दोगे, यहां क्या कर दोगे फोर एक्स कर दोगे, जो कि सबसे बड़ा ब्लंडर है, जो कि सबसे बड़ा ब्लंडर, ब्लंडर मतलब सबसे बड़ी, आ, गलती है, ठीक है। यहां पे एक्स ले ही नहीं सकते, क्या नहीं ले सकते, एक्स नहीं ले सकते। यहां क्या लेना पड़ेगा, वाई लेना पड़ेगा, यहां क्या लेना पड़ेगा, वाई लेना पड़ेगा, तो ये होगा फोर वाई, ठीक है। तो पहले पर्सन की एक्सपेंडिचर कितना है four Y, ratio four ratio three दे रखी है, तो यहां होगा फोर वाई। सिमिलरली जो सेकंड पर्सन होगा उसकी जो एक्सपेंडिचर होगी वो कितनी होगी, वो होगी थ्री वाई। और दोनों के सेविंग्स कितनी है, दोनों की सेविंग्स है दो हजार रुपए पर मंथ दोनों की। If each of them manage to save two thousand rupees, दोनों के दोनों अगर दो हजार रुपए बचाने की कोशिश करते हैं, बचाते हैं हर महीने, तो उनकी इनकम कितनी है, इनकम ही पूछी है, हाँ जी। तो कैसे निकालोगे भाई, ये है पहले की इनकम, ये है पहले का खर्चा। सेविंग कैसे होती है, सेविंग कैसे होती है, इनकम में से खर्चा माइनस कर दो, इनकम में से खर्चा माइनस कर दो, ठीक है। ऐसे ही पहले वाली दूसरे वाली की क्या है इनकम सेवन एक्स, और खर्चा क्या है उसका, उसका खर्चा है थ्री वाई। कितना बचा रहा है बेचारा, दो हजार वो भी बचा रहा है। ये है पहली इक्वेशन, ये है दूसरी इक्वेशन, कर दो सॉल्व। अब ये है पहली इक्वेशन, ये है दूसरी इक्वेशन, कर दो एलिमिनेशन सब्स्टिट्यूशन मेथड से सॉल्व, खत्म, ठीक है, हो जाएगा, इजी है। अरे बच्चों मुश्किल भी नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है, मुश्किल भी नहीं है यार, ठीक है। ओके ओके ओके, क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट फेज की तरफ। इसकी वैल्यूज एक्स एंड वाई की आप निकाल सकते हैं क्या? हाँ जी बिल्कुल निकाल सकते हो, हमें पता है, सारे बच्चे निकाल के दिखाएंगे। कमेंट बॉक्स में चैट लिखो, फटाफट कमेंट करो कि क्या भाई एक्स और वाई की वैल्यू, एक्स और वाई की वैल्यू। हाँ हाँ, क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है इनकम बतानी है, इनकम, एक्स और वाई नहीं चाहिए, सिर्फ और सिर्फ क्या चाहिए भाई, एक्स चाहिए, सिर्फ और सिर्फ क्या चाहिए, एक्स चाहिए। मेन मोटिव क्या है, इनकम फाइंड करना, ये फाइंड करना कि भाई नाइन एक्स क्या है, वाई सेवन वाई सेवन एक्स क्या है, ठीक है। तो क्वेश्चन को समझो और देखो ध्यान से। चलिए अब बात करते हैं केस स्टडी। कहां है भाई हमारा केस स्टडी, आ जाओ। अब आता है आपका केस स्टडी। अच्छा, इसको हम थोड़ा सा इलेबोरेट करके समझाएंगे, क्योंकि केस स्टडी देखो ऐसा होता है, अलजेब्रा में आते हैं आपके चार चैप्टर, फोर चैप्टर्स आते हैं। उन चार चैप्टर का क्या क्या नाम है, polynomials, linear equation, pair of linear equation in two variables, quadratic equation and arithmetic progressions. Maximum chances होते हैं कि एपी जो कि arithmetic progression and quadratic equation, quadratic equation से बेसिकली ग्राफ आता है या पॉलिनोमियल्स, वहां से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। पॉलिनोमियल से चांसेस वैसे कम ही रहता है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन से ही पूछा जाता है, ठीक है। तो वो चांसेस बहुत कम होते हैं, बहुत बहुत कम होते हैं। मतलब अगर लगाएं ट्वेंटी फिफ्टी परसेंट, मतलब फोर्टी परसेंट चांसेस हैं एपी के, थर्टी परसेंट चांसेस हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन के, ट्वेंटी परसेंट चांसेस हैं आपके पॉलिनोमियल्स के, और बाकी जो भी बचा वो चांसेस हैं आपके किसके, pair of linear equation के। तो pair of linear equation का अगर बाय चांस क्वेश्चन आया on the basis of case study, ये केस स्टडी है आपकी, केस स्टडी इतना ही बड़ा आता है, ठीक है, चार मार्क्स का क्वेश्चन होगा, ठीक है, चार मार्क्स का, आ, पांच पार्ट्स नहीं होते, चार पार्ट्स ही होते हैं, ठीक है, एक ऑप्शन होता है उसमें से, ऑप्शनल होता है, मतलब या पूछ लिया जाएगा और, और वाला केस होता है, या तो और या तो ये और, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन क्या है वो इसके बेसिस पे पता लगता है। अब ये क्या है, पढ़ोगे ध्यान से तो अपने आप चीजें समझ आ जाएंगी। On the basis of above passage we need to find this five questions, we need to find the answer of these five questions. तो क्वेश्चन है अकीला, अच्छा जी नाम बड़ा अच्छा है, went to a fair. Fair क्या होता है? Fair in in her village, fair मतलब मेला, फेयर का मतलब होता है मेला। एक बच्ची है वो मेले में गई है जो कि उसके गांव में हो रहा है, ठीक है। She wanted to enjoy the ride of giant, okay, giant wheel and play hoopla. अच्छा वो क्या होता है मैं समझा देता हूं, नहीं समझ आया तो। एक ना ऐसा सा झूला होता है ऐसे ऐसे करके, जिसमें यहां की तरफ बैठते हैं तो फिर वो पूरा रोटेशन ऐसे घुमा देता है, पूरा इस तरीके से, इस तरीके से घुमा देता है। तो वो बच्ची ना हुपला, वो ही गेम होता है, उसमें भी बैठी है। और अच्छा नहीं हुपला नहीं, वो व्हील है, वो व्हील होता है। हुपला क्या होता है? हुपला होता है फॉर एग्जाम्पल हमारे सामने क्या रखा है, माउस रखा है, तो हमें ना स्टिक ऐसे गोल वाली स्टिक पकड़ाई जाती है और ऐसे मारा जाता है, मतलब ऐसे फेंका जाएगा, ये तो मार्कर है, ठीक है, ऐसे की तरफ आगे की तरफ फेंका जाएगा और अगर वो उस पर्टिकुलर चीज में गिर गई तो वो क्या हो जाएगा, स्कोर हो जाएगा आपका, वो क्या हो जाएगा, स्कोर हो जाएगा। तो दो गेम खेले हैं उसने, ठीक है, एक तो खेला है वो झूला व्हील, जो कि ऐसे ऐसे गोल गोल घूमता है, ऐसे घूमता है गोल, ऐसे घूमता है, यहां पे उसका आगे की तरफ होगा, यहां पे ऐसे, यहां पे ऐसे, यहां पे ऐसे, इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से। अब यहां बेचारी बैठी है, पूरा एक चक्कर लगाया उसने, ठीक है। एक तो ये गेम खेला और दूसरा क्या खेला है, दूसरा उसने खेला है हुपला। हुपला क्या होता है, हुपला होता है कि आपको गोल गोल दे दिया जाता है और बोला जाता है चलो भाई लगाओ निशाना, ठीक है, लगाओ निशाना, ठीक है, जिस पे निशाना लग गया, टेडी बियर पे निशाना लग गया तो टेडी बियर आपका, ठीक है, तो वो चीज है। अच्छा, समझाने का मतलब हमारा ये था कि होता क्या है, ठीक है, क्वेश्चन ये थोड़ी है, क्वेश्चन तो है कि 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 कहां है, कहां है, कहां है, the number of times she played hoopla is half the number she rides she had on the giant wheel. मतलब भाई अब मतलब नहीं, अब तो एज्यूम करना पड़ेगा। हमने बोला कि उसने हुपला खेला एक्स टाइम, हुपला प्लेज कितने टाइम्स खेला है, एक्स टाइम्स हुपला खेला है, X bar number of times hoopla played, number of times hoopla वो है एक्स, ठीक है। अच्छा दूसरा भी खेला है, जायंट गेम भी, जायंट व्हील भी खेला है, G V G W, number of times giant W, giant wheel, उसको हमने बोल दिया वाई, उसको क्या बोल दिया, उसको बोल दिया वाई, ठीक है, ये समझ आ गया। अब आगे क्या, अब आगे बोला गया है कि एक्चुअल में बोला गया है the number of time she played hoopla, hoopla मतलब एक्स, मतलब जो एक्स है वो क्या है, hoopla is half the number of, half X किसके बराबर है, हाफ ऑफ, हाफ ऑफ क्या, she had a giant wheel, मतलब एक्स किसके बराबर है, जाइंट व्हील के बराबर, नंबर ऑफ जाइंट व्हील पे उसने झूला झूला है, वो क्या है, वाई के बराबर है, तो x is equals to half of Y. तो यहां से पहली इक्वेशन क्या बन के आ गई, ये बन के आ गई कि two x is equals to Y, two x is equals to Y के बराबर, ठीक है। दोबारा से समझाना चाहेंगे, एक्स क्या है, एक्स है कि कितने टाइम्स उसने हुपला खेला है, नंबर ऑफ टाइम्स लिखा है, नंबर ऑफ टाइम्स, ठीक है, number of times giant wheel करा है, वाई है। ये अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन एटीक्यू, ये क्या है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ठीक है। ये पहली स्टेटमेंट आपको बता रही है, पहली स्टेटमेंट में हमारी इक्वेशन बनी two x is equals to Y. चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे हमने बढ़ा, the cost of each ride is rupees three. Cost of each ride, ride किसकी होगी, व्हील की होगी। व्हील को क्या लिया है, वाई लिया है। कॉस्ट ऑफ ईच राइड मतलब थ्री इंटू वाई रुपए उसने लगाए हैं किसमें, व्हील में। भाई वाई उसने राइड ली, एक राइड की कॉस्ट कितनी है, तीन रुपए, मतलब फॉर एग्जांपल दो रुपए की एक टॉफी है, आपने ली चार टॉफी, तो कितने पैसे खर्च हुए आपके, टू इंटू फोर, एट रुपए खर्च हुए। सेम वही चीज है, तीन रुपए की कॉस्टिंग पड़ रही है राइड की, ठीक है, तीन रुपए की कॉस्टिंग पड़ रही है राइड की, और राइड कितनी करी है वाई, तो थ्री वाई। टोटल राइड कितनी, टोटल राइड की कॉस्ट कितनी हुई, थ्री वाई, ठीक है। और उसके बाद बोला गया है जो हुपला खेला है उसकी कॉस्ट कितनी है, फोर रुपीज पर हुपला, तो हुपला कितनी बार खेला है भाई, एक्स टाइम, तो मतलब फोर वाई। और टोटल कॉस्ट, टोटल पैसे कितने खर्च करे बेचारी ने, बीस रुपए। तो ये नेक्स्ट इक्वेशन बन गई आपकी, ये क्या बन गई, नेक्स्ट इक्वेशन बन गई। समझ आया? थोड़ा सा समझने लायक क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, सबसे बेटर क्वेश्चन है अब तक का, वर्ड प्रॉब्लम्स का सबसे बेटर क्वेश्चन है, सबसे प्यारा क्वेश्चन है। देखो दोबारा समझाते हैं। देखो पहले बोला था कि half of the number of rides था, तो हाफ तो मेरे ख्याल से x is equal to half of y हो जाएगा, सीधा सीधा। इसको सिंपल सॉल्व किया तो two x is equal to y आ गया। अब बोला गया था कि the cost of each ride is rupees three and cost of each game of hoopla is four rupees, she spend twenty rupees, मतलब टोटल खर्चा उसका बीस रुपए हुआ है। और आ, अगर हम बात करें राइड में, एक राइड में तीन रुपए खर्च हुए हैं, तो टोटल राइड में कितना खर्चा हुआ है, राइड कितनी राइड ली है, Y rupees, Y, Y ride ली है, कितने की एक राइड पड़ी है, तीन रुपए की पड़ी है, तो थ्री वाई, ठीक है, थ्री वाई। और हुपला कितने का है, चार का है, चार रुपए का, तो हुपला क्या हो जाएगा, फोर एक्स होगा। ये क्या होगा, फोर एक्स होगा। यहां थोड़ा सा गलत कर दिया था, ये क्या होगा, फोर एक्स। तो दो इक्वेशन बन गई आपकी, एक वो वाली और एक ये वाली। अच्छा, अब क्वेश्चन क्या था, ये तो हमने चलो इक्वेशन बना दी आपके सामने, ये इक्वेशन है, बट पहला क्वेश्चन था कि write two equations from the given information. अच्छा, इक्वेशंस बनानी थी, तो पहली इक्वेशन हमारे पास ये है कि जो आपका टू एक्स है वो y के बराबर है, और जो दूसरी इक्वेशन है वो क्या है, थ्री वाई प्लस में फोर एक्स, वो किसके बराबर है, ट्वेंटी के बराबर है। ये चीज आपको मेंशन करनी पड़ेगी एग्जाम में कि व्हाट इज एक्स, एक्स क्या है, x is number of times, number of times she played hoopla, H, ठीक है। और वाई क्या है, वाई है नंबर ऑफ टाइम्स, यही लिया है, वाई क्या लिया है, वाई जाइंट लिया, ठीक है। Number of times she rides, rides giant wheel, ठीक है, ये चीज आपको मेंशन करना पड़ेगा, what is x and what is y, what is x and what is y. पहला क्वेश्चन था ये, किसका, केस स्टडी का पहला क्वेश्चन जो कि ये रहा। ठीक है, पहला क्वेश्चन हो गया। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है find the number of rides that Akila had on the giant wheel. Find क्या करना है, नंबर ऑफ राइड्स किस पे, जायंट व्हील पे। जायंट व्हील पे क्या लिया है, वाई। तो मतलब हमें फाइंड करनी है, find the value of y, value of y find करनी है। कैसे फाइंड करेंगे, कैसे फाइंड करेंगे भाई, इन्हीं दोनों इक्वेशन से फाइंड करेंगे। तो हमें क्या पता है भाई, टू एक्स किसके बराबर है, वाई के बराबर है। और दूसरी इक्वेशन क्या है, दूसरी इक्वेशन है थ्री वाई प्लस में फोर एक्स, वो किसके बराबर है, ट्वेंटी के बराबर है। अपन लोगों को एक्स की, वाई की वैल्यू फाइंड करनी है ना, वाई की वैल्यू फाइंड करनी है। तो हम क्या बोल सकते हैं कि एक्स की वैल्यू बोल सकते हैं वाई बाई टू। एक्स की वैल्यू क्या बोल सकते हैं, वाई बाई टू। एक्स की वैल्यू यहां पुट कर दो तो ये कितना आ जाएगा, थ्री वाई प्लस में फोर ब्रैकेट में y by two is equal to twenty. ये टू कैंसिल, ये आ जाएगा टू, मतलब थ्री वाई प्लस में टू वाई वो कितना हो गया, बीस के बराबर। तो फाइव वाई किसके बराबर हो गया, ट्वेंटी के बराबर। तो जो वाई की वैल्यू आएगी वो कितनी हो गई, वो हो गई है फोर। तो number of, number of rides Akila had on giant wheel वो कितना है भाई, टोटल राइड कितनी ली है, फोर राइड्स। कितनी राइड्स ली हैं, फोर राइड्स। आपको पता होना चाहिए कि जायंट व्हील आपने क्या लिया है, इसीलिए ये चीज लिखवाई है कि what is a giant wheel, what is the number of time she rides on the giant, giant wheel, वो क्या लिया है, वाई लिया है। तो वाई की वैल्यू फाइंड कर दी, कितना है, फोर है। अब आगे की बात, आगे की बात है कि भाई कितनी बार हुपला खेला है, हुपला मतलब एक्स। हमें क्या फाइंड करना है, नेक्स्ट टर्म में एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। What is the value of x, what is the value of x. अपन लोगों को पता है कि टू एक्स किसके बराबर था, टू एक्स था वाई के बराबर। और अभी अभी पिछले क्वेश्चन में वाई की वैल्यू निकाली है, वाई की वैल्यू क्या है, वाई की वैल्यू निकाली है हमने फोर के बराबर। तो यहां से एक्स आ जाएगा, एक्स आ जाएगा two x is equals to four, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, टू। तो हुपला कितनी बार खेला है भाई साहब, दो बार खेला है। ठीक है, ये आपका इसका आंसर है। ठीक है, number of times, number of times she played hoopla is two, दो बार खेला है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है find the amount that she spend on playing hoopla. किस पे पैसे कितने लगाए हैं उसने हुपला पे, टोटल पैसे कितने लगाए हैं हुपला पे। अगर आप ये पूरी इक्वेशन देखो तो हुपला ये लगाए हैं जायंट व्हील पे, ये टोटल कॉस्टिंग लगाई है जायंट व्हील पे, और ये टोटल कॉस्टिंग लगाई है उसने हुपला पे।
ठीक है, जाइंट व्हील पे थ्री वाई और फोर एक्स किस पे, हुपला पे। तो हमें क्या फाइंड करना था, हमें फाइंड करना था कि हुपला पे कितनी कॉस्टिंग आई है, और क्या कॉस्टिंग आई है एच पे, हुपला पे कहां गया, हुपला पे कॉस्टिंग आई है फोर एक्स की, कितने की आई है, फोर एक्स की। तो ये आंसर क्या हो जाएगा भाई, एक्चुअल में कॉस्टिंग आई थी फोर एक्स की और एक्स की वैल्यू कितनी है, एक्स की वैल्यू है टू, तो फोर इंटू टू कितने रुपीज लगाए हैं अंजी ने, आठ रुपए। कितने रुपए लगाए हैं, आठ रुपए। सिमिलरली ये आप खुद कर सकते हो, ये क्या है, ये क्या है, <clears throat> जाइंट व्हील पे कितने पैसे लगाए हैं, find the amount that she spend on riding on giant wheel. Giant wheel पे कितने लगाए थे, ये देखो जाइंट व्हील पे थ्री वाई लगाए थे। जाइंट व्हील पे कितने लगाए हैं, थ्री वाई, थ्री वाई लगाए हैं। तो यहां से हम क्या बोल सकते हैं, इसकी वैल्यू क्या है भाई, थ्री वाई। कॉस्ट ऑन लिखना पड़ेगा, कॉस्ट ऑन जी डब्ल्यू, वो क्या हो जाएगा three Y, three into Y की वैल्यू कितनी आई थी, वाई की वैल्यू थी हमारे पास फोर, तो फोर तो कितने लगे, बारह रुपए, बारह रुपए लगे हैं जाइंट व्हील पे और आठ रुपए लगे हैं हुपला पे। दोनों का कॉम्बिनेशन कितना है, दोनों का कॉम्बिनेशन है बीस, कॉम्बिनेशन बीस आ रहा है, हाँ जी बिल्कुल बीस आ रहा है। देखो ध्यान से, ध्यान से देखो, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ पे, इक्वेशन निकालना। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ पे, इक्वेशन निकालना, ठीक है। चलिए तो यहां पे आपकी केस स्टडी भी खत्म होती है, बट एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, एक दो क्वेश्चंस वैसे यहां पे बच रहे हैं, हम्म, हर बार बच जाते हैं, थोड़ा सा गड़बड़ हो ही जाता है हिसाब किताब, है ना। एक क्वेश्चंस हम करवाएंगे, ठीक है, एक क्वेश्चंस आपको फिर से होमवर्क के तौर पे देंगे ऑब्जेक्टिव टाइप में, ऑब्जेक्टिव टाइप में फिर से एक क्वेश्चन होमवर्क के तौर पे देंगे आप लोगों को। और, अ, मोस्ट प्रोबेबली कोशिश करेंगे लाइव क्लास की भी, नेक्स्ट क्लास लाइव क्लास हो आपकी, ठीक है। चलो तो क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन कुछ इस तरीके से दिखता है, जो आपके क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस बनते हैं इस चैप्टर से, वो दिखने में कुछ इसी तरीके से होते हैं, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, if the system of equation, ये दो इक्वेशन दे रखी है, बोला क्या गया है, इनकंसिस्टेंट सॉल्यूशन, इनकंसिस्टेंट सॉल्यूशन। अब इनकंसिस्टेंट सॉल्यूशन का मतलब होता है कि नो सॉल्यूशन का फंडा, नो सॉल्यूशन का फंडा, नो सॉल्यूशन, कोई सॉल्यूशन है ही नहीं। और नो सॉल्यूशन का केस क्या होता है, वो कुछ ऐसा होता है, A one by A two equals to B one by B two not equals to C one by C two, ठीक है, ये केस होता है आपका। अब इस केस को आपको फाइंड करना है, वैल्यू किसकी निकालनी है, के की निकालनी है। कैसे निकलेगी के की वैल्यू, देखो यहां तो अपने को इतना तो पता ही लग गया कि कौन सा पार्ट सॉल्व करना है, एक्स की वैल्यू क्या है, वाई की वैल्यू क्या है, तो यहां पे हम वैल्यू पुट कर सकते हैं। तो यहां पे इक्वेशन अगर हम बनाएं तो ये इक्वेशन बन जाएगी पहली वाली, ये बन जाएगा आपका थ्री एक्स प्लस में वाई माइनस का one is equal to zero. Second equation क्या है? सेकेंड इक्वेशन है टू के माइनस का वन इंटू में एक्स प्लस में के माइनस का वन इंटू में वाई माइनस का ब्रैकेट टू के प्लस का वन। वैल्यू पुट कर दो, आपका आंसर वहीं आ गया। A one by A two मतलब three by three by two k plus one is equal to two k minus one. X का कोफिशिएंट क्या है? माइनस है, तो टू के माइनस वन। अब वाई का कोफिशिएंट भाई इधर है वन और नीचे क्या है? के माइनस वन, तो वन बाय के माइनस वन। ये दोनों क्या होंगे भाई? इक्वल होंगे, बट जो कांस्टेंट टर्म है उसके नॉट इक्वल होंगे। और उधर क्या है? माइनस का वन है, और जो सेकंड इक्वेशन, सेकंड इक्वेशन में क्या है? सेकंड इक्वेशन देखो तो माइनस का, तो क्या है? माइनस का bracket two k plus one, minus common निकाल लिया इसीलिए प्लस वन का रखा है, ठीक है, माइनस कॉमन निकाल लिया इसलिए प्लस वन का रखा है, ये इक्वल्स टू जीरो भी आएगा यहां, ठीक है। अब कैलकुलेट कर लो, आंसर आ जाएगा। इन दो पार्ट को देखो सिर्फ, तो ये क्या बन जाएंगे? थ्री के माइनस का three is equals to two k minus का वन, टू के इधर की तरफ शिफ्ट होगा, के इज इक्वल्स टू थ्री उधर की तरफ शिफ्ट होगा, तो ये बन जाएगा टू। के की वैल्यू कितनी आ गई? टू। अब यहां से अगर देखो तो ये नॉट इक्वल्स टू का आएगा, के नॉट इक्वल्स टू करके आएगा, बट हमारे क्वेश्चन में नॉट इक्वल्स टू दे ही नहीं रखा, सिर्फ क्या दे रखा है? इक्वल्स टू का फंडा दे रखा है। क्या दे रखा है? के इज इक्वल्स टू दे रखा है। अगर नॉट इक्वल्स टू दिया होता तब हमें ये वाला पार्ट सॉल्व करके दिखाना पड़ता। कौन सा वाला भाई? One by k minus one not equals to one by two k plus one, ये वाला पार्ट सॉल्व करके दिखाना पड़ता, ठीक है, ये वाला पार्ट सॉल्व करके। बट जब गिवन ही नहीं है तो मेहनत करने की क्या जरूरत, सिंपल सा हमें बोल रखा है कि भाई के टू के बराबर होगा, और यहां से हमें यह भी पता लग रहा है कि अपना ऑप्शन कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, ठीक है, करेक्ट है फंडा। चलिए तो यहां करते हैं क्लास का समापन, ठीक है, यहां पे आपकी क्लास होती है समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ, नेक्स्ट टॉपिक के साथ। बट फिक्र मत करना, एक और क्वेश्चन होमवर्क के तौर पे आप लोगों को देंगे जाते जाते, है ना, आदत खराब है होमवर्क देने की, क्या करें, ठीक है। तो ये भी आपका एक क्वेश्चन होमवर्क के तौर पे, ठीक है। तो अच्छा खासा होमवर्क दे चुके हैं हम आप लोगों को, है ना, अच्छा खासे होमवर्क दे चुके हैं। पहला होमवर्क, ठीक है, और उसके बाद अच्छे अच्छे होमवर्क दिए हैं, एक बहुत है होमवर्क तो, दो इसको कंप्लीट सॉल्व करके दिखाना है, ठीक है, तीन कंप्लीट, यस तीन और चार पांच और आगे भी हैं, और दिखाएंगे तो जो बच्चे अभी अभी नए आए हैं वो कहेंगे ये होमवर्क ही देते हैं, करवाते तो कुछ है नहीं, है ना। तो चलो यहां होता है हमारा पेयर्स ऑफ लीनियर इक्वेशन की समाप्ति। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ, नेक्स्ट टॉपिक के साथ, नेक्स्ट चैप्टर के साथ। अब आप लोग हमें बताएं, आप लोग बच्चे कुछ कुछ बच्चे कमेंट्स करते हैं, नॉर्मल चैट बॉक्स में कमेंट करते हैं कि भैया नेक्स्ट चैप्टर ये वाला पढ़ा दो, नेक्स्ट चैप्टर ये वाला पढ़ा दो। तो बताओ ना, जब तक आप लोग बताओगे नहीं, जब तक हम एक दूसरे से कनेक्टेड नहीं होंगे, तब तक पढ़ने का मजा ही नहीं आएगा। नहीं बात सही? चलो कोई बात नहीं, नेक्स्ट चैप्टर हमें बताना। जो चैप्टर्स हम करवा चुके हैं उसके अलावा जो चैप्टर्स अभी बच रहे हैं, इसके बाद जो चैप्टर्स अब, अब तक हमने नहीं वन शॉट दिए हैं वो चैप्टर है रियल नंबर, चैप्टर नंबर वन, और एक चैप्टर है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। कोऑर्डिनेट कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का भी वन शॉट आप लोगों को नहीं मिला है। तो ये दो चैप्टर्स हैं, इन दोनों में से कौन सा चैप्टर आपको पहले चाहिए वो बताइए हमें। उस चैप्टर को हम फटाफट पहले रिवाइज करवाएंगे, फिर उसके बाद टॉपिक की ओर चलेंगे, नए चैप्टर्स की ओर चलेंगे। ठीक है, तो लेते हैं आप लोगों से अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए bye bye, tata, take care and good night. Class को लाइक करना मत भूलना। चलो धन्यवाद, थैंक यू।